Babar Azam दुनिया का बेहतरीन बैट्समैन है। ये सारे टुच्चे हैं उसके सामने, सब टुच्चे हैं, लेकिन जितने टुच्चे वो हैं कि उतना टुच्चा कैप्टन है बेचारा। तेंदुलकर को कैप्टन बनाया था, क्या हुआ था? तेंदुलकर कैप्टन से हटाया, फिर क्या हुआ?
कमेंट सेक्शन में लड़ाई होने वाली है।
एग्जैक्टली। क्यों? रिजवान और बाबर का प्रॉब्लम यह है कि वो पर्सनल उसके लिए खेलते हैं, सीधी सी बात है।
मैं इस पे इख्तिलाफ करता हूँ। खैर रिजवान के केस में तो बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ है।
आप कर ले इख्तिलाफ, किसके पर्सनल नहीं है।
रिजवान में
आपने वो न्यूजीलैंड वाला मैच देखा जिसमें 90 पे गए थे, सही है? टीम ऐसे जीतती है कि ऐसे जीतती है कि न्यूजीलैंड हार जाए, नीदरलैंड हार जाए, वेस्ट इंडीज जीत जाए, क्रिस गेल के अब्बा स्टेडियम में आ जाए तो वो उसको देख लेंगे तो वो सेंचुरी मार देगा। ऐसे नहीं होता। हसन अली को खिलाए जा रहे हैं non stop, Shadab out of form में खिलाए जा रहे हैं नॉन स्टॉप, आपका नवाज को खिलाए जा रहे हैं नॉन स्टॉप।
अब तो निकाल लिया ना,
मतलब मजाक बनाया हुआ यार। दूसरी टीमें 6 ओवर के अंदर 70, 80, 90 मार रही हैं, आप 40 पे खुश हैं। तुर्रम खान ये देख बेटा, 40 कोई आउट नहीं हुआ। अमेरिका ने बांग्लादेश को हराया ना, कैसे हराया? बांग्लादेश हमारे माइंडसेट से गई थी। ये 8वां वर्ल्ड कप शकीब अल हसन का, ये 5वां वर्ल्ड कप इसका, ये छठा वर्ल्ड कप इसका। क्या हुआ भाई? वो पहला वर्ल्ड कप खेलने 2 लगातार मैच मारे।
हम जीत जाएंगे यूएसए से।
देखिए, हम हर टीम से जीत सकते हैं, हम हर टीम से हार भी सकते हैं। कैसे हारे जिम्बाब्वे से? कितने रन चाहिए थे आपको आखिरी ओवर में? वो एक गए नमूने, उन्होंने कहा मैं तो छक्का मारूंगा। क्यों मारूंगा भाई छक्का, खत्म करो। नहीं, वो छक्का मार के गए। दूसरे ने कहा नहीं छोड़ दे भाई, अब मैं भाई कर लेगा, भाई कर लेगा। क्या मजाक बनाया हुआ है ना सबने। अरे इतने बड़े बैट्समैन है दो आपके पास, रिजवान और Babar Azam, ये छक्के छक्के मारते हैं। जब कोई टुच्चा बॉलर आता है ये रख के छक्का मारते हैं। करो ना अब।
काकुल अकेडमी पत्थर उठा उठा के जो दुनिया की लेटेस्ट,
आ गए ना आजम खान वहां पे काकुल अकेडमी में पास होके। कैसे पास होके मुझे बता दो यार।
पावर हिटर है, वो कॉम्पनसेट कर जाएगा।
आप इतने पैसे मुझे भी देना, मैं आपको लंबे लंबे छक्के मार के दिखा दूंगा। चलिए इतने पैसे मुझे दे दें आप, मैं कुछ भी कर लूंगा, मैं मुंह पे बॉल खा लूंगा, गिर जाऊंगा विकेट के आगे, मैं बोल्ड नहीं होऊंगा। आपने वजीर दाखिला को क्रिकेट बोर्ड का हेड बनाया हुआ है, दुनिया में कहाँ होता है? सिवाय एक जगह हुआ है, देवानंद की फिल्म में हुआ था अव्वल नंबर में, कि वो क्या फॉर्मर कैप्टन, वजीर दाखिला या जो भी थे वो, और क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन। भाई मजाक बनाया हुआ है यार, वहीं से लिया होगा।
वहीं से आइडिया लिए।
जयदीप वर्मा नंबर्स do लाए के मुताबिक यूनुस खान से बड़ा इम्पैक्ट प्लेयर दुनिया में कोई नहीं आया। ये तेंदुलकर, द्रविड़, लारा पारा सब पीछे। वो तेंदुलकर को उसने साइड में उठा के फेंक दिया। तो क्या किया भाई, हटाओ निकल साइड में। पर द्रविड़ था इंडिया का सबसे अच्छा प्लेयर। वो इतनी मजाक बन चुका है ना ipl, लोग उसको सिवाय इंडिया के और कहीं सीरियसली ले ही नहीं रहे। पहले ये था कि दुनिया भर में लेते थे, WWE बना दिया है ना ipl को।
WWE बना दी ना उसको तो। बस आओ पढ़ो
ipl
260 रन चेज हो रहे हैं।
जाओ।
शुरू के 6-7 साल ipl बहुत अच्छी। जब 83 में इंडिया वर्ल्ड कप जीती है तो सारे प्लेयर्स यूटिलिटी प्लेयर्स थे ना, कि बॉलिंग भी कर लेते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, मोस्टली जो थे। कोई यकीन नहीं कर रहा था कि वो जीतेंगे, मगर वो इसलिए कि वो जो लेवल था उनका सुपर होने का, उससे नीचे थे। इंडिया की जो टीम आती है वो सुपर लेवल पे आती है। Hardest hitting batsman Rohit Sharma, best batsman Kohli, best allrounder Pandya, best bowler Bumrah, one of the best तो है ही है ना। कि सब अच्छे हैं भाई, सब अच्छे जो होते हैं ना, फिर सब अच्छों के साथ यही होता है।
अस्सलाम वालेकुम। आज हम OTS के प्लेटफॉर्म से एक मुनफरिद पॉडकास्ट करने जा रहे हैं। आज हम बात करेंगे क्रिकेट पे। क्रिकेट पे हमने अभी तक अपने पॉडकास्ट में बात नहीं की क्योंकि हमें आज से पहले जनाब omair alavi साहब ने वक्त नहीं दिया <laughs> बात करने के लिए। और omair alavi साहब sports journalist तो हैं ही, इनके साथ इनका जो एक बहुत शानदार काम हमें किताबों पर तज्ज़िए की सूरत में नज़र आता है या फिल्म की क्रिटिक के तौर पर जो उनका काम है, तो उस हवाले से मैं बहुत बड़ा मद्दाह हूँ इनका। और चूँकि स्पोर्ट्स में के बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं है मेरी, सिर्फ क्रिकेट को ही ज़ाहिर है हम देखते हैं पाकिस्तानी होने की हैसियत से, तो आज हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्रिकेट ही क्यों पाकिस्तान में, और इससे पहले सवाल ये करेंगे कि जो वर्ल्ड कप शुरू हो गया है और <laughs> जो पूरी कौम के अब हार्ट बीट तेज़ हो जाएगी और लोगों के घरों में जो है वो बीमारियां बढ़ जाएंगी मैचेस देखने के बाद, तो ये क्या चक्कर है और क्या पाकिस्तान के चांसेस हैं इस दफ़ा 92 की तरह वर्ल्ड कप लाने के लिए का कोई नया वज़ीर आज़म क्रिकेट से बनेगा या नहीं। हमारे साथ आज मुबशिर भी मौजूद हैं, हमारे को होस्ट हैं, और मुबशिर यहाँ पर पहले भी पॉडकास्ट कर चुके हैं। तो उमैर भाई, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का, गो के हमेशा देर कर देता हूँ <laughs> वाली फीलिंग आ रही है।
देखिए, आपने कहा ना वज़ीर आज़म वाली बात की और आपने हार्ट बीट वाली बात की, तो दोनों चीज़ें गलत हैं।
अच्छा
वजीफ़ा चाहिए और ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, ये होगा हमारे इस दौरान पूरे वर्ल्ड कप में, इसलिए कि हम ऐसे ही करते हैं। और लास्ट टाइम भी हम फाइनल में पहुंचे थे तो कैसे पहुंचे थे वो सबके सामने है। वो बीमार हो जाए, उसके घर में फौतगी हो जाए, बारिश हो जाए, उसका जो है गाड़ी का टायर पंचर हो जाए, टीम की बस जो है वो वक्त पे ना पहुँचे तो हम पहुँच जाएंगे, और हम पहुँच गए। नीदरलैंड जो है वो साउथ अफ्रीका को हरा दे तो हम पहुँच जाएंगे, और साउथ अफ्रीका जो है वो उसका ये हो जाए तो वो हम पहुँच जाएंगे, और हम ऐसे ही पहुँचेंगे।
ठीक है उमैर भाई, ठीक है, इतना अग्रेसिव नहीं, it's okay, we are
नहीं, इस बार भी ऐसे ही होगा। देखिए, पिछली बार तो टीम थोड़ी बेहतर थी ना आपकी, इस बार तो टीम भी अच्छी नहीं है।
अच्छा
ठीक है, चलें कोई नहीं, we are the team.
मतलब जिस दिन टीम Announce हुई है उस दिन कहा है चेयरमैन पीसीबी को जो है वो गुस्सा आ गया, उन्होंने कहा कि टीम अभी अनाउंस नहीं होगी, मिनट्स मंगा लिए और कहा ये क्या टीम आपने अनाउंस की, ये सब खबरें चल रही हैं, और टीम अनाउंस की हुई वही,
अच्छा अच्छा, बस हम
खैर
कोई फर्क नहीं था। क्यों भाई, क्यों इतना ड्रामा कर रहे थे एग्जैक्टली?
ये याद रखिएगा, चेयरमैन पीसीबी वज़ीर दाखिला भी हमारे,
हाँ, वो अब क्या कह सकते हैं उनको।
खैर है, चलें मान लेते हैं we are, चल
FIA भी उन्हीं के अंडर है।
देखिए, आपके पास जो है इस वक्त सबसे बड़ी जो चीज़ है वो है आपका ग्रुप। आपको सबसे हलवा ग्रुप दिया गया, पाकिस्तान और इंडिया, सही है, अमेरिका, आयरलैंड और कनाडा। मतलब अगर आप कनाडा से भी ना जीते तो क्या खेलने का फ़ायदा?
नहीं, हमारी तो हिस्ट्री है, we'll spice up things और ये we are the team of luck and chances.
बहुत देखिए, हम ना लक एंड चांसेस ज़्यादा, हम जिस टीम से खेलते हैं उसकी चोटी का मुकाबला करते हैं, <laughs> उसके लेवल पे आके खेलते हैं, अपने लेवल पे नहीं खेलते।
ठीक है चलें ठीक है,
कनाडा से हम कनाडा के लेवल पे खेलेंगे। आप आयरलैंड से तो अभी देख चुके हैं कि जो हारे हैं पहला मैच उनसे, और फिर आप अमेरिका से आएंगे और अमेरिका से जो है वो आप चोटी का मुकाबला होगा, वो बांग्लादेश की टीम को हरा चुके हैं।
मैंने खैर मेरा कहने का, मैंने पॉडकास्ट हाई से हम लो से आए जाते हैं तो हाई से हम कितना हाई जाएंगे, चलें
हाँ, तो ये मुझे लग रहा है कि आज शाहिद अफरीदी को ओपनिंग के लिए बुलाया ना, और हर बॉल पे मारेंगे।
खैर एनीवे मैं थोड़ा सा आपको रोकता हूँ क्योंकि मैं सिर्फ पहले जानना चाह रहा था कि आप how did you introduce to cricket और स्पोर्ट्स, आपका शुरू वेर एवर, और फिर या पैशन था या जर्नलिज्म की वजह से स्पोर्ट्स में, just take us through that first.
ये जब स्कूल में पढ़ते थे ना, हर आदमी को क्रिकेट का शौक होता है।
ना जब 8th या 9th में थे 92 का वर्ल्ड कप हम जीत गए थे, ठीक है। तो वो तो एक पहुंच गया ना, स्काई हाई हो गया ना कि ओहो हो बस क्रिकेट खेलते तो थे ही नहीं, और जो खेलते थे वो ऐसे ही खेलते थे कि मतलब कोई गली मोहल्ले की टीम में शामिल ना करे, घर में खेलते थे बड़े खुश होके कि भाई आज मैन ऑफ the match भी मैं, मैन ऑफ the series भी मैं। <laughs> तो वो वाला क्रिकेट था। तो जब 92 का वर्ल्ड कप जीता है तो उस वक्त शौक तो डबल हुआ। 87 के वर्ल्ड कप में भी डबल हुआ था क्योंकि वो आपका हम सेमीफाइनल में पहुंचे थे, लेकिन उसके बाद वो बात नहीं रही। प्लस टीवी चैनल भी एक था आपके पास, मैचेस भी खाली लाइव आते थे, कोई ना यूट्यूब था ना कुछ था, तो शौक़ था। क्रिकेटर मैगज़ीन जो आता था उस ज़माने में, अखबार वतन, क्रिकेटर और क्रिकेटर उर्दू, ये तीन बड़े, और क्रिकेट हेरल्ड, चार मैगज़ीन से जो आते थे, हम लोग वो पढ़ते थे। पहले तो जाके जो सदर में सस्ते पुराने वाले होते थे वो ख़रीद के पढ़ते थे, फिर जब थोड़ा बहुत इंटर में आ गए तो फिर नए ख़रीद के पढ़ने लगे जो लेटेस्ट आते थे। इंटरनेट भी नहीं था तो आपकी नॉलेज भी कुछ नहीं थी उस वक्त, कुछ पता ही नहीं होता था किसने कितने रन बनाए। एक किताब आई थी, एक हैं जर्नलिस्ट मुबशर अली जैदी, उन्होंने किताब लिखी थी 95 में 1000 वनडे इंटरनेशनल।
100 लफ्ज़ों की कहानी वाले
हम वो पहले उससे पहले बहुत तरीके का काम भी करते थे, तो उसमें जो था वो बहुत बड़े स्टेटिस्टिशियन थे, सही है।
मुबशर भाई। हाँ <laughs> नहीं नहीं यार, वो भी अच्छा है उनका यार, ऐसा नहीं करे। हाँ हाँ, अच्छा, अब लोगों को पता नहीं है इस बारे में, आप उनकी साइड।
वो हम लोग के लिए तो वो एक नहीं पता है उनकी किताब, बकौल उनके, मुझे मेरी किताब 7 लोगों ने खरीदी, उसमें तुम एक थे, तो मैंने वो खरीदी थी।
हाँ अच्छा अच्छा,
उस किताब से क्या वो हम उसको खुद ही अपडेट करते रहते थे अपने कि 100,000 तो मैचेस हो गए ना वनडे, अब 1000 के बाद कौन से हो रहे हैं वो हमारे सामने हो रहे थे। तो हम अखबारों की कटिंग निकाल निकाल के लगा लगा के अपने आप को खुद ही अपडेट रखते थे कि स्टैट कि आपका एवरेज कैसे निकलती है, स्ट्राइक रेट तो होता नहीं था, और बॉलिंग कैसे अपडेट होती है, तो वो कर रहे थे, वो करते थे हम लोग। फिर क्या हुआ कि 96 का वर्ल्ड कप हुआ और हम पाकिस्तान में हुआ था, कराची, लाहौर, इस्लामाबाद वगैरह, पेशावर, सब जगह। तो उसमें एक मेरे रिश्तेदार थे, इंडिया से आए थे, जर्नलिस्ट जावेद अंसारी, तो वो आके उन्होंने वो कवर कर रहे थे इंडिया टुडे की वजह तरफ से, तो वो मुझे भी पकड़ के 2-3 जगह ले गए कि सिमकॉक से मिलना है। मैं कहा हाँ चलो, सिमकॉक से इंटरव्यू करने जाते हैं, सिमकॉक से मिला दिया। कह रहे अच्छा उससे मिलना है किसी और से, जी हाँ। क्रॉनिया से मिलना है, हाँ हाँ चलो क्रॉनिया से मिलाते हैं। <laughs> कराची में मैच था, क्रॉनिया सबसे मिल मिल के आया, बड़ा शौक हुआ यार ये तो बड़े मज़ेदार काम है, लेकिन ये नहीं पता था कि हम कैसे इसमें घुसेंगे। इससे पहले ये सब तो चल रहा था 93 में, जब वसीम अकरम को जो है कैप्टन बनाया गया था पहली बार वेस्ट इंडीज़ के टूर पे, तो एक साहब थे अनीस रब्बानी या अनस रब्बानी, में इनका नाम कंफर्म अभी याद नहीं है, उन्होंने अस में the news का जो मैगजीन आता है बच्चों वाला, उसमें एक आर्टिकल लिखा why Wasim Akram should not be the captain. ठीक है, हम इन 9th में थे उस वक्त, हमने रिप्लाई लिख दिया why Wasim Akram should be the captain. हम अकेले नहीं थे, 10 लोग और भी थे।
क्या
तो उन्होंने पूरा इशू जो था वो उसको किया और 10 लोगों के नाम दे दिए, इन लोगों ने ये लिखा है। तो उसमें हमने कहा भाई आप, क्योंकि हम पाकिस्तान उस वक्त 43 ऑल आउट हो, 43 18 79 और 89 ऑल आउट होके आ रही थी मियांदाद की कैप्टनसी में, तो हमें गुस्सा तो था।
अच्छा, वो जब छपा तो हर आदमी वाह वाह तारीफ़ें कि भाई वो तुम्हारा छपा ही हो गया। फिर 96 97 में एक दोस्त था, लिखता था वो, उसने मुझसे कहा भाई तुम इतनी बकवास करते रहते हो, तुम लिखते क्यों नहीं हो उसके बारे में? मैं कहा लिखें कि डॉन में, कि कैसे, कि तुम शर्लॉक होम्स के ऊपर लिखो, तुम्हें बहुत पता है। ठीक है, शर्लॉक होम्स पे एक आर्टिकल लिखा, छप गया। जिस दिन वो छपा उस दिन एक शादी किसी की थी, उसमें हम लोग गए हुए थे। वो मैं कॉपी लेके अपने साथ घूम रहा हूँ, जो आ रहा है ये देखें ये देखें, ये यकीन ही नहीं आ रहा। अच्छा तुमने लिखा है, तो वहाँ से हुआ कि यार ये काम की चीज़ है, ये आती है। मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री वगैरह तो बिल्कुल ज़ीरो थे, बस पास वाले थे कि पास हो जाते थे, पता कुछ नहीं था कि क्या हो रहा है। तो भाई क्या करेंगे फिर, यही करेंगे। अंग्रेज़ी अच्छी थी, वो किताबें पढ़ पढ़ के हो गई थी, वो थी अच्छी। फिर 97 98 में मैं लेटेस्ट टू लेटर लिखता रहता था अखबारों में, तो एक रिश्तेदार थे, उन्होंने क्रिकेटर मैगजीन को फॉरवर्ड कर दिया मेरा पोर्टफोलियो कि भाई ये देखो इसने ये चार लिखे लेटेस्ट टू लेटर, इसको पकड़ो, ये फारिग बैठा हुआ है। मैं बीकॉम में था उस वक्त, ठीक है। तो छुट्टियाँ हुई, क्रिकेटर वालों ने बुला लिया। जब मैं पहली बार पहुँचा उनके, कहा मुझे तो पता भी नहीं क्या, घर के करीब दफ्तर था, चले गए। हाँ जी हाँ, वो आपका नाम रिकमेंड किया है, क्या करना है, तो कल से आप आ जाइए। मैं क्या करना क्या है कि असिस्टेंट एडिटर। ठीक है भाई। अच्छा टर्न होके जा रहे हैं कि अच्छा तनख्वाह तो पूछ लो कितनी है, कितनी है? 5,000। 5,000 उस वक्त किसी की होती नहीं तनख्वाह। मैं कहा 5,000 सच में? कि हाँ सच में। अकाउंट है तुम्हारा? तो नहीं था, अकाउंट बनवाना पड़ेगा और फिर देखते हैं। ठीक है, वो नौकरी पहली हो गई। वहाँ गए, पहले तो मैक को देखा, मैंने कहा ये क्या है, माउस, क्योंकि हमारे पास तो पीसी था, पीसी में आपका XT computer आता था, उसमें तो माउस होता नहीं था। तो पहले तो सीखा कि क्वाक एक्सप्रेस कैसे चलता है, फिर डिज़ाइनिंग कैसे होती है। आइडियाज़ तो बहुत थे अपने दिमाग में, लेकिन वो जो सामने बैठा होता कि बेटा ऐसे नहीं होता है, पहले एक तस्वीर होती है, उसका नेगेटिव होता है, उसको स्कैन करते हैं, उसको फोटोशॉप के थ्रू और ये वो, फिर वो जो तस्वीरें होंगी हम वही लगाएंगे। तुम ये नहीं कहो कि 87 के फाइनल में की तस्वीर उठा लें तो समझ में आएगा किस तरह काम होता है। वहाँ सीखा काफ़ी, 3-4 साल 5 साल वहाँ पे उनके साथ काम किया मैंने क्रिकेटर में। इस दौरान मैंने डॉन में भी लिखना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि एक साहब थे वो, उन्होंने डॉन के एडिटर थे, वो आके सब एडिट करते थे, अल्लामा तनवीर नाम था उनका, बहुत मशहूर आदमी थे। उन्होंने एक दिन मेरा ही आर्टिकल एडिट किया जो मैंने कज़न के नाम से लिखा था, क्योंकि मुझे पैसे चाहिए थे। वो इंतहा फिल्म का रिव्यू था, 99 की बात है। तो मैंने कज़न के नाम से लिखा कि मैं अपने नाम से लिखता तो मुझे पैसे नहीं मिलते, मैं वहीं काम करता था। तो मैंने कज़न और पुप्पी को बुला के कहा आप लोग इंट्रोड्यूस हो जाइए, आप लोगों को चेक मिलेगा, मुझे दे दीजिएगा पैसे। जब वो छप आर्टिकल एडिट किया उन्होंने, तो मैं उनके साथ ही बैठा हुआ था, एडिट करते करते उन्होंने मुझसे कहा वेल डन यंग मैन। मैंने कहा सर मैंने थोड़ी लिखा है, बको मत, तुम्हारी एक्टिंग से मुझे पता चल गया कि तुम ही ने लिखा है।
स्टाइल पकड़ लिया।
हाँ अच्छा सर, डॉन में क्यों नहीं लिखते हो? मैं सर वो यहाँ नहीं लिख सकते डॉन में, कल पहुँचो डॉन। ठीक है, मैं डॉन पहुँच गया अगले दिन। गेट पर अंदर जाने भी नहीं दे रहे। मैंने कहा अल्लामा तनवीर, अल्लामा तनवीर, थोड़ी बहुत देखा ऊपर चलते हुए आए, इसको भेजो अंदर, जब इनाम ले रहे हैं मेरे, क्यों नहीं अंदर आने दे रहे? कहते तो सर बच्चा है।
तो क्या हुआ, भेजिए इसको अंदर। आप चला गया अंदर, एडिटर के पास ले गए, खुर्शीद हैदर के पास, जो इमेजेस की एडिटर थी, खुर्शीद हैदर, omair alavi, omair alavi, Khurshid Haider, अगले हफ्ते की कवर स्टोरी आपकी जो है गर्ल्स एंड गाइज वाली, इससे कराइएगा। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, हाँ बहुत अच्छा लिखता है, चले गए। अब वो परेशान कि ये कवर स्टोरी कहाँ से, इसने तो लिखा ही नहीं कभी डॉन में, और मैं परेशान ये कि गर्ल्स एंड गाइज की कवर स्टोरी में जाऊँगा कैसे। वहाँ पे मरीना क्लब में था, मरीना क्लब जो था, हमें तो अंदाज़ा ही था, हम चैम्पियन थे बसों के, हाँ हाँ बस पहुँच जाएगी। मेरे चचा ने कहा बेटा बस पहुँच जाएगी लेकिन आएगी वहाँ से वापस कैसे आएंगे आप। तो वो पहली बार रियलिटी चेक था कि वो जाते हैं तो आते भी तो हैं।
पहुंचेगी भी नहीं वापस।
तो शुक्र है कि उस दिन घर में गाड़ी, अब्बा थे, अब्बा चले गए, छोड़ के आ गए, उनको पता था वो लेके आ गए। लेकिन फिर ये हुआ कि भाई इतनी दूर का असाइनमेंट नहीं। लेकिन जब यंग उसका इमेजेस की कॉपी छपी और फ्रंट पेज पे अदीब अलवी चचा के नाम से आर्टिकल आया, इसलिए मैं तो लिख नहीं सकता था, तो मैंने कहा चलो भाई ये ढंग का काम हो गया, ये करो बैठ के सब के।
तो अपने ख़ानदान भर के लोगों के नाम का आर्टिकल लिखे हुए <laughs> चचा, कज़न,
आज भाई उसके बाद क्रिकेटर में जब लेटेस्ट एडिटर की कमी पड़ती थी ना, सारे कजन्स के नाम से खुद लेटर लिखता था, एक लाहौर एक इस्लामाबाद।
काफ़ी बड़ा ख़ानदान होगा आपका।
हाँ हाँ, और सबको यकीन नहीं आता था। मतलब मेरे पप्पा मुझसे कह रहे हैं कि उनके बेटे का लेटर छपा के यार आसिफ ने लिखा है। मैं कहा जी नहीं, मैंने लिखा है। वो बड़ी बड़ी बातें उसके अंदर, टीम को ऐसे कर दें और वो
वैसे आजकल के बच्चों को बताएं, वो गोस्ट राइटिंग कहते हैं ना, ये सूडो नेम क्या कहते हैं उसको,
गोस्ट राइटिंग, सूडोनेम वगैरह।
घोस्ट राइटिंग ही यहाँ।
हाँ, तो खैर वहाँ से क्रिकेटर तो चलता रहा साथ साथ।
सूडो नेम, हाँ सूडो नेम।
इस दौरान मैंने और भी डॉन में लिखा, the news में भी लिखा। उसके बाद डॉन में मैं फिर 2007 तक तो लिखता ही रहा रेगुलरली। इमेजेस के अंदर, साइटेक के अंदर का इशू आता था, बुक्स एंड ऑथर्स के अंदर और यंग वर्ल्ड के अंदर। यंग वर्ल्ड सबसे पहले स्टार्ट किया था, वो अभी तक चल रहा है। तो ये सारा था
The news की बात ना करें वरना कहीं और बात चली आएगी। आप ये बताएं।
वो। हाँ नहीं, वो बात भी आप इसलिए पूछे कि वो अभी तक लोग कंफ्यूजन का, आपने जो पूछा ना कि कैसे हो सकता है, जो the news वाला मसला था 2011 में लिखना स्टार्ट किया, ठीक है।
<laughs> हाँ जी जी जी,
14 तक पैसे नहीं मिले, ठीक है, हम इंतज़ार में थे कि मिलेंगे ना। जो 14 में मिले वो 11 के पैसे थे,
ये मुबशर भाई आप रिलेट नहीं कर सकते, हम मीडिया वाले फील कर सकते हैं।
सही है। 15 में मिले वो 12 के पैसे थे, जो 16 में मिले वो 13 के पैसे थे।
4 साल बाद पैसे मिलते हैं। वल्लाह
तो 15 के तो मिलेंगे ना।
यार ये, लेकिन मुझे मिल गए थे 1 साल बाद मेरे पैसे।
ये एक इशू है। यंग आपके पैसे कम थे भाई, आपके जितने पैसे थे वो मेरे महीने के थे, मैं तो रोज लिखता था।
<laughs> हाँ ये बात
खैर
लेकिन वो निकलवाने पड़ते हैं। अच्छा ये बताएं, जो इस वक्त जो सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा है इस वर्ल्ड कप के हवाले से कि किंग कर लेगा बॉब्जी the king, जिता देगा वर्ल्ड कप?
जिसने बॉप्सी the king का लफ्ज़ कहा था वो तो बाहर बैठा हुआ है, ठीक है। तो देखिए बॉप्सी the king जो है वो उस वक्त ही कर सकता है जब वो कैप्टन ना हो, क्योंकि वो बहुत बुरा कैप्टन है। उसे शायद खुद भी नहीं अंदाज़ा वो कितना बुरा कैप्टन है। कैप्टन वो होता है जो लीड करता है, सही है। अगर जैसे आपका शाहिद आफरीदी एक ज़माने में ओपन अच्छा नहीं कर रहे थे, यूनुस खान कैप्टन था, यूनुस ने नंबर 7 पे भेजा, ज़बरदस्त फड्डा हुआ, वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट टेस्ट मैच था, ज़बरदस्त लड़ाई हुई दोनों की, मतलब ड्रेसिंग रूम से खबर बाहर आ गई कि गालियाँ दी और ये वो, आफरीदी का सेंचुरी मार के आ गया। ठीक है, यूनुस का फैसला भी सही हुआ, आफरीदी की बैट कभी वो फॉर्म वापस आ गई। ये होता है कैप्टन। यूनुस जो था, जैसे यूनुस खान हो गए या फिर आप इमरान खान हो गए, वर्ल्ड कप 92 में इमरान खान नंबर 3 पे क्यों आए थे? शौक था उनको? नहीं, कोई था नहीं और नंबर 3 पे कोई चल नहीं पा रहा था तो वो नंबर 3 पे आए थे। मैं आपको बताऊं कि जब वो मियांदाद और इमरान खान बैटिंग कर रहे थे ना, तो मैंने टीवी बंद कर दिया था, इतनी बुरी बैटिंग कर रहे थे, टुक टुक। मैं और मेरा भाई बाहर क्रिकेट खेलेंगे, इससे अच्छी तो हम खेल लें। और जब हम अंदर वापस गए तो 20 ओवर में 40 या 20 ओवर में 50 स्कोर था आपका। सोचिए ज़रा आजकल के लिहाज से कितना बुरा स्कोर है। फिर जो दोनों पागल हुए थे, जो उन्होंने अंग्रेज़ों की कुट लगाई लिटरली, जीत गए आप। वो कैप्टन होता है भाई। 87 में पाकिस्तान कैलकाटा का बहुत मशहूर मैच है जिसमें आपका सलीम मलिक ने 25 बॉल्स पे शायद 72 not out मारे थे। क्या हुआ था उस मैच में? ओपन किसने की थी? मुदस्सर नज़र ओपनर थे? नहीं, नंबर 11 पे भेजा था उनको। ओपन की थी यूनुस अहमद और रमीज़ राजा ने। 115 का ओपनिंग स्टैंड दिया था उन्होंने। 1 down, 2 down, 3 down, कौन? कादिर, वसीम अकरम, ये सबको पिंच हिटर भेजा, मारो जाके। कैप्टन ये होता है। फिर मियांदाद आए, फिर आपका इमरान खान खुद आए, फिर आपका सलीम मलिक आए। कैप्टन वो होता है जो आपका
लेकिन ये तो
ठीक है, चलें, ये तो फिर भी
देख के करता है।
अफगानिस्तान वाले भी करते हैं ना, डाकू
अनऑर्थोडॉक्स
भैया मेरे, ये जो
मार रहे।
अप्रोच हो गई।
कैप्टन है एशिया कप में आखिरी ओवर जमान खान से करा रहा है, इसने पीछे कोई नहीं खड़ा किया हुआ था।
हाँ,
इसे नहीं पता वो स्लिंगी बॉलिंग एक्शन है उसका, उस नहीं पता कि अगर जरा सी बॉल निकल गई और टक किया तो 4 होगा। वही वाह।
तो आपका इसको सिलेक्शन में उसका इशू लगता है या स्ट्रैटेजी वाइज इशू लगता है या पर्सनली लीड करने में इशू लगता है, जो आपके क्या?
देखिए कैप्टन आप उसको बनाते हैं ना जिसमें कैप्टनसी मटेरियल होता है। रिजवान में है, इनमें तो नहीं है।
ठीक है,
सही है, इन्होंने 4 साल कैप्टनसी की, आपको कौन सा, ये हर टुच्चा मैच जीतते थे, सही, और कुछ अच्छे जितवाए भी होंगे, सही है, जितवाए भी हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन भाई कोई ऐसा तो जितनी बुराइयां इनकी अगर आप एक तरफ रखें और अच्छाइयाँ रखें तो बुराइयां ऊपर जाती हैं।
जैसे कि बताएं थोड़ी सी बुराइयां,
पूरी टीम में हसन अली को खिलाए जा रहे हैं non stop, Shadab out of form में खिलाए जा रहे हैं नॉन स्टॉप, आपका नवाज को खिलाए जा रहे हैं नॉन स्टॉप, मतलब मजाक बनाया हुआ है यार।
अब तो निकाल लिया ना।
अच्छा ठीक है, आप दोनों ने ओपन की, रिजवान और बाबर आए, ओपन की, क्यों ओपन की थी? कोई ओपनर था नहीं, अब तो है, क्यों कर रहे हो ओपन भाई? तुम लोग से तो ओपन भी नहीं होती, मतलब 4 बॉलें टुक करते हो, एक चौका मारते हो तो ये खुश हो जाते हैं इस पर। लिटरली अभी आप मैचेस होंगे, आप देखिएगा, 5 बॉलें टुक, छठी पे छक्का, ये अरे ये की शर्म नहीं आ रही? दुनिया 6 पे 6 छक्के मार रही है, 5 पे 6 5 चौके मार रही है, कुछ कर रही है, वो रोकते हैं तो उनकी ब्रेकिंग न्यूज होती है, आप रन बनाते हो ब्रेकिंग न्यूज होती है।
मगर आप नहीं समझते कि अभी रिसेंट टाइम्स में इवन दो एक्सप्लोसिव बैटिंग नहीं की, मगर इनके स्टैट्स वाइज ओपनिंग पेयर इनका बेहतर रहा है?
देखिए स्टैट वाइज तो आप देखें तो मेरा भी, अगर आप मुझे खिलाएंगे ना तो मेरा भी बहुत अच्छा रहेगा, ऐसा नहीं है।
दुनिया भर में आज तक जितने भी 96 से पहले प्लेयर्स आए ऐसी बैटिंग करते जैसे ये लोग बैटिंग करें। तो भाई 96 नहीं है ना, 2024 है। वो 25 ओवर में 100 वाले दुनिया ज़माना ख़त्म हो गया। जयसूर्या कालू वितारना ने जब ओपन की तो श्रीलंका क्यों जीती? किसी को पता नहीं था इनको टैकल कैसे करना है। पागलों की तरह मार रहे हैं, आंख बंद करके मार रहे हैं, जो मिल रहा है उसको मार रहे हैं। मनोज प्रभाकर ऑलराउंडर था, उसको उन्होंने स्पिनर बना दिया, पेसर था वो, मैच के अंदर इतना मारा था। तो टीम ऐसे जीतती है कि ऐसे जीतती है कि न्यूजीलैंड हार जाए, नीदरलैंड्स हार जाए, वेस्ट इंडीज़ जीत जाए, क्रिस गेल के जो है अब्बा स्टेडियम में आ जाए तो वो उसको देख लेंगे तो वो सेंचुरी मार देगा। ऐसे नहीं होता। ये टीम ऐसा हम भूल गए क्या? हम 2023 का वर्ल्ड कप भूल गए जिसमें जिम्बाब्वे ने मारा है आपको, जिसमें साउथ अफ्रीका से आप मैच नहीं जीत सके क्योंकि आपके कैप्टन बुरा था ना भाई। वो कैप्टनसी छोड़ी क्यों थी? अगर इतने अच्छे कैप्टन थे तो कैप्टनसी क्यों छोड़ी थी? एशिया कप हारे, ये हारे। आखिरी बार ढंग की कैप्टनसी जो Babar Azam ने की थी वो श्रीलंका में की थी टेस्ट सीरीज के अंदर। That's it. आपको टेस्ट से नहीं हटाना चाहिए था, आपने टेस्ट से हटा दिया। आपको जिनमें नहीं हटाना था आपने वहां रखा उसको।
लेकिन ये डिसीजन लेता कौन है दोबारा से लगाने का फिर?
देखिए जो कहते हैं ना प्लेयर पावर वाली बात है, वो वही है। शाहीन आफरीदी ने अपनी पहली सीरीज में वाहियात कैप्टनसी की थी, तो ये भी तो वाहियात कर रहे थे। अब वाहियात को रिप्लेस करें वाहियात से। आपको इतना शौक था आप रिजवान को बना देते, वो टीम में है ना, उसकी जगह भी बनती है, खेलता है। देखिए उसकी भी एक वो है कि मैं ओपन करूंगा। भाई क्यों ओपन करूंगा, तुम्हारे बाप की टीम है क्या यार? सीधी सी बात है, मैं क्यों ओपन करूंगा? क्या स्टैट्स हैं? ये दुनिया आपका स्ट्राइक रेट पे जा रही है, आप दुनिया की वाहिद टीम है जो एवरेज पे जा रहे हैं। 40 एवरेज है तो 40 एवरेज नहीं है, 26 चाहिए मुझे, 150 का स्ट्राइक रेट चाहिए। अमेरिका ने बांग्लादेश को हराया ना, कैसे हराया? बांग्लादेश हमारे माइंडसेट से गई थी, ये 8वां वर्ल्ड कप शकीब अल हसन का, ये 5वां वर्ल्ड कप इसका, ये छठा वर्ल्ड कप इसका। क्या हुआ भाई? वो पहला वर्ल्ड कप खेलने दो लगातार मैच मारे। तो भाई प्लानिंग होती है।
हम जीत जाएंगे यूएसए से।
हम देखिए हमारी टीम से जीत सकते हैं, हम हर टीम से हार भी सकते हैं। हमारा ये प्रॉब्लम है ना। जीतना तो देखिए, जीत गए तो जीत गए, हार गए तो हम जैसे हारते हैं ना कि ना कैच पकड़े जा रहे होते हैं, ना रन थ्रो लग रही होती है, ना बैटिंग चल रही होती है, हम तो ऐसे हारते हैं। कैसे हारे जिम्बाब्वे से? कितने रन चाहिए थे आपको आखिरी ओवर में? वो एक गए नमूने, उन्होंने कहा मैं तो छक्का मारूंगा। अब क्यों मारूंगा भाई छक्का, खत्म करो। नहीं, वो छक्का मार के गए। दूसरे ने कहा नहीं छोड़ दे भाई, अब मैं भाई कर लेगा, भाई कर लेगा। क्या मजाक बनाया हुआ है ना सबने।
अच्छा चलें ठीक है, स्क्वाड पे फिर बात कर लेते हैं अगर कर ही रहे हैं तो। फिर अगर हमारा बाबर, रिजवान, साइम, फ़खर और फिर हमारा ऑलराउंडर्स में शादाब, इमाद, इफ्तिखार, मतलब वो जो लिखा हुआ है उस तरीके से।
और उन्होंने शायद अरे यार मुझे पता ही नहीं था। अच्छा
फिर बॉलर्स में मोहम्मद आमिर, हारिस रऊफ़, शाहीन अफरीदी,
अबरार,
अबरार और एक फाइनल एक और हारिस रऊफ हो गया, अब्बास आफरीदी और आज़म खान और उस्मान खान।
हारिस रऊफ हो गया, अब्बास आफरीदी।
ठीक है, तो अब आप बताएं अगर प्लेइंग 11 अगर डिसाइड हो रही है, अब तो यही ऑप्शन है ना।
देखिए अगर मैं उस्मान खान होता ना, मैं कभी यूएई को ना छोड़ता।
चलें वो तो अब जो हो गया उसको, आपकी क्या प्लेइंग 11, अब तो यही है ना, यही प्लेयर्स हैं।
हाँ देखिए, उस्मान खान वो बॉल बैट्समैन है जो किसी भी टीम के अगेंस्ट किसी भी वक्त मतलब पागल हो सकता है, लेकिन भेजो तो ना उसको ओपन करने, उसे वन डाउन पे तो भेजो ना भाई, उसे क्यों भेजो नंबर 4 पे?
ठीक है,
आपकी इनसिक्योरिटी है ना कि अगर ये चल गया तो हम तो नहीं कर पाएंगे, फिर हम सेंचुरी नहीं बना पाएंगे, फिर हमारा स्ट्राइक रेट भी कम हो जाएगा, फिर हम आईसीसी की रैंकिंग में नीचे आ जाएंगे। तो दोनों भाई ओपन करते हैं या दोनों भाई 1 और 2 3 पे आते हैं, सही है। टीम की ऐसी की तैसी यार। साइम अयूब का जो पहला मैच था आपको याद है, उसको रनआउट कैसे कराया गया था? क्या वो रनआउट को नॉर्मल आदमी करा सकता है? क्या जो टीम के लिए खेल रहा है वो करा सकता है? नहीं ना। यही हो रहा है हमारे यहाँ।
अच्छा चलें चलें ठीक है,
दूसरे एंड पे, एक एंड पे साइम अयूब है, दूसरे एंड पे इतना टुच्चा खेलो ना, 5 बॉलों पे 0 रन बनाओ, ठीक है, कि वो ऑटोमेटिकली छठी बॉल पे छक्का मारने की कोशिश करे। ये है हमारी टीम भाई।
चलें अब जो है वो तो है, मगर फिर भी एक ऑर्डर, फिर भी आप डिसाइड आपकी,
किसको ओपन करना चाहिए?
देखिए ओपन कराएं आप, सीधी सी बात है, साइम अयूब और फ़खर से दोनों ओपनर्स हैं।
चलें ठीक है, explosive batting power play utilise करेंगे।
6 ओवर तक आपने यूटिलाइज कर दिया, उसके बाद ये तो भेजे ना आप नंबर 3 और नंबर 4, आप रिजवान को भेजिए, आप बाबर, देखिए जिसमें से जो जिसका उस वक्त अच्छा फॉर्म चल रहा हो,
तीसरे पे कौन आएगा आपके लिहाज से? रिजवान आएगा। एक जेनेरिक ठीक है, वो तो सिचुएशन बाबर आना चाहिए।
टेक्निकली तो बाबर को आना चाहिए, हाँ
चौथे पे,
उस्मान, या तीसरे पे उस्मान को भेजिए आप ना। आप कंडीशंस तो देखिए ना कि आपका पहले वो चल गए तो बाबर आए,
मगर मुझे तो ये है कि उस्मान शायद प्लेइंग 11 में ही ना हो।
बेवकूफ़ी है, इसलिए कि उससे अच्छा बैट्समैन इस
चलें वापस आते हैं, साइम फ़खर तीसरे पे आप कह रहे हैं उस्मान को आना है, ठीक है
बाबर या उस्मान में से कोई एक, और बाबर या उस्मान में से कोई एक नंबर 4 पे आए,
ठीक है।
वो 3 या 4 हो गए वो, सही
ठीक है, हो गया रिजवान
पांचवा
रिजवान है फिर तो
ठीक है, छठा,
या इफ्तिखार, या इफ्तिखार रिजवान को स्वैप कर दीजिए।
सातवें पे किसको आए? इफ्तिखार रिजवान सातवें पे आए जाते हैं।
बस बैटिंग हो गई छठे तो।
7वें पे आप देखिए, 7वें पे आप अगर आपको बहुत शौक हो रहा है, सही है, तो आप आजम को खिलाइए, लेकिन आजम ने कुछ किया नहीं है।
बैटिंग नहीं, पूरे ही ऑर्डर रिस्क है,
आयरलैंड को 3 छक्के मारने से भी कोई ब्रायन लारा नहीं बन गए।
मगर अगर आजम को डालेंगे तो बॉलिंग ऑप्शन कहाँ से आएगा?
मैं तो कह रहा हूँ ये आजम को ना डालें। देखिए मैं वही ना कह रहा हूँ, अगर बहुत मजबूरी है तो, क्योंकि देखिए आजम जो है वो फील्डिंग कहीं नहीं कर सकता सिवाय कीपिंग के, और कीपर भी अच्छा नहीं है बेचारा, ठीक है। तो भाई खिला क्यों रहे हो? ये काकुल में क्या कर रहे थे, ये कैसे पास हो गए काकुल में फिटनेस टेस्ट, मुझे कोई समझा देना।
ठीक चलें ठीक है,
आजम को साइड में कीजिए,
आजम की तो जगह फिलहाल अभी नहीं बन रही,
और आजम की जगह कभी नहीं बनती जब तक उनका वजन कम नहीं होगा ना, सीधी सी बात है। आजम को बाद में कीजिए, साइड में कीजिए आप, ठीक है।
ठीक है। ऑलराउंडर पे आ जाते हैं फिर, कौन सा ऑलराउंडर आप टीम में लेंगे?
शादाब खान ऑलराउंडर नहीं है भाई, सही है।
तो फिर शादाब ऑलराउंड,
आपको शादाब की जगह रखना चाहिए था किसी और को। उसामा मीर ने की गलती थी, उसने 30-35 विकटें, 25-30 विकटें लेनी PSL में, उसको बाहर निकाल दिया। अबरार जो नहीं चला उसको आपने खिला लिया। आप अबरार को रखिए नंबर 7 पे, बहुत नंबर 8 पे अबरार को रखिए आप, 7 पे अबरार को रखिए आप, ऑलराउंडर नहीं है वो, मगर बॉलर तो है ना, खिलाएंगे तो आप उसको 4 ओवर कराएंगे, आप उसको वहाँ रखिए।
अबरार पे तो 7 पे हमारा रह गया अभी स्पॉट। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
जितने रन शादाब बनाते हैं अबरार भी बना लेंगे।
8 पे
8 9 10 11 4 बचे ना, सॉरी शादाब एक ऑलराउंडर नहीं, आप अबरार को आप 8 पे कीजिए,
अभी भी ऑलराउंडर अटका हुआ है हमारा।
8।
7 पे इमाद वसीम, ठीक है, 8 पे आपका अबरार, 3 पेसर्स बचे आपके पास।
ठीक है, ठीक है।
हारिस रऊफ को मत खिलाइएगा खुदा के लिए, ठीक है, वो फिट नहीं है नंबर 1।
हारिस रऊफ,
दूसरा फिर वो जो पिटने पे आते हैं ना तो वो भूल जाते हैं कि वो इंटरनेशनल मैच खेल रहा है कि गली मोहल्ले का मैच खेल रहा है।
ठीक है,
आमिर, शाहीन, अब्बास आफरीदी,
ठीक है। इसमें मुझे फिर भी एक हमारे पास अगर हम पावर हिटर इस टीम पे जाएं तो इसमें तो इफ्तिखार के अलावा किसको हम काउंट कर रहे हैं पावर हिटर?
साइम अयूब, फ़खर ज़मान मिडिल ऑर्डर में।
वो तो ओपनिंग पेयर है ना, बीचे जो हमारा नीचे लोअर मिडल में।
अरे इतने बड़े बैट्समैन हैं दो आपके पास, रिजवान और Babar Azam, जो छक्के छक्के मारते हैं, जब कोई टुच्चा बॉलर आता है ये रख के छक्का मारते हैं। करो ना अब, क्यों नहीं करते?
अगर फॉर एग्जांपल सेइंग that कि हम उस्मान खान को निकाल के आजम खान को ले आएँ,
दोनों भैया मेरे नंबर 3 और नंबर 4 पे हैं आईसीसी बैटिंग में, तो खेलो ना T20, फिर वनडे क्यों खेल रहे हैं?
ठीक है। मैं सिर्फ ये समझना है अगर हम उस्मान खान को हटा के आजम खान को ले आएँ, क्योंकि उसके रीज़न क्या है,
उस्मान खान भी तो है। नहीं नहीं नहीं, देखिए उस्मान खान 4 कैच ड्रॉप करेगा, आजम खान 12 कैच ड्रॉप करेगा, आप खुद सोच लीजिए ना। आजम खान से थ्रो पड़ती है सही,
मगर एज रिकॉर्ड वेस्ट इंडीज़ में उसकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस है आजम खान की।
बहुत अच्छा है, उस्मान की भी है, उस्मान की भी अच्छी है, सबसे अच्छी साइम अयूब की है, वो आपने रखा हुआ है। उस्मान खान और आजम खान में मेरे पास अगर टाई होगी तो मैं उस्मान खान को लूँगा, क्योंकि आजम खान फिजिकली और मेंटली दोनों अनफिट है। देखिए मैं, आप मुझे पाकिस्तान टीम में तो नहीं खिलाएंगे ना, मैं तो फिट नहीं हूँ, वो कैसे खेल रहा है फिर?
ठीक है, उसको तो खैर उस पर बैकिंग ये है कि पावर हिटर है, वो कॉम्पनसेट कर जाएगा।
यार आप इतने पैसे मुझे भी देना, मैं आपको लंबे लंबे छक्के मार के दिखा दूंगा। चलिए इतने पैसे मुझे दे दें आप, मैं कुछ भी कर लूंगा, मैं कुछ भी कर लूंगा, मैं
सर वो मैं चैलेंज नहीं कर सकता ना मैं।
हाँ,
मुंह पे बॉल खा लूंगा, मैं गिर जाऊंगा विकेट के आगे, मैं बोल्ड नहीं होऊंगा, ठीक है, और मैं छक्का मारूंगा,
लेकिन
अच्छा खैर,
चाहे वो एक ही क्यों ना मारूं।
आप LBW हो जाएंगे।
आपकी टीम में टीम्स मतलब आपको पता है नो how information वगैरह। चलें इस टीम के साथ अगर हम डेटा एनालिटिक्स की अप्रोच यूज़ की जाए तो वैसे ही इंटरनली आपको खुद पता है कि ये क्या किस तरीके से यूज़ होती है हमारी टीम में।
अभी स्टार्ट किए इन्होंने, लेकिन जिस तरह से हम पिछले न्यूजीलैंड से हारे हैं और आयरलैंड से आने, तो लग रहा है कि इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, मगर प्रॉब्लम यही है ना कि भाई आप जिस डेटा एनालिसिस जो आप कर रहे हैं वो तो आप एक तरह से ऑन पेपर ही है ना, वो फिजिकली तो आपको जाके नहीं बताएगा क्या है। अब हमारे यहाँ क्या करते हैं इस वक्त, आपको भी पता है, इनको भी पता है, मुझे ही पता है, इमाद वसीम बेस्ट ऑप्शन है बॉलिंग ओपन करने का, नहीं कराएंगे। क्यों? डेटा वाले भाई ने मना किया है। डेटा वाले भाई को ये नज़र नहीं आ रहा कि जब वो ओपन करेगा तो क्या होगा और जब बाकी ओपन करेंगे तो क्या होंगे। मतलब आप शुरू में भी पिट रहे हैं, आप एंड में भी पिट रहे हैं, लेकिन आप खुश हैं कैप्टन आपका 180 पे हम हरा देंगे, वो 180 भी कर लेते हैं।
सही है। हाँ,
अच्छा, ये बताया ना कि अभी तो यूएस की पिचेस का तो हमें पता नहीं है, तो वहाँ पर ये डेटा और एनालिटिक्स वगैरह कैसे अप्लाई करेंगे?
तो हमें बाकी कौन सी पिचों का पता होता है भाई? वहाँ भी तो अल्लाह मियाँ ही पहुँचाते हैं दुआ कर करके, ये हार जाए वो हार जाए। ये टीम का प्रॉब्लम ही यही है। बांग्लादेश और अमेरिका ने वहाँ मैचेस खेले, बांग्लादेश की टीम को आइडिया हो जाएगा ना ज़रा सा। तो आप क्या कर रहे हैं, आप इंग्लैंड में खेल रहे हैं, वो इंग्लैंड में तो कभी भी खेल सकते हो भाई।
हम्म
खैर एनीवे, हम जनरली एक आइडिया तो है कि दोनों जगह पे स्लो विकेट्स होंगी और उसको प्रॉब्ली स्पिनर्स को हेल्प मिलेगा, वेस्ट इंडीज़ में मिलेगा।
वेस्ट इंडीज़ का आपको आइडिया है, आप वेस्ट इंडीज़ में खेल भी चुके हैं, आप वहाँ जाएंगे। आप ये नहीं याद रख रहे कि जब 2007 में वेस्ट इंडीज़ में हुआ था तो आप पहले राउंड में बाहर हो गए थे इंडिया के साथ, सही है, वनडे में। उसमें हुआ क्या था पता है?
हाँ, मगर T20 एक
पहला मैच वेस्ट इंडीज़, आपने कहा अरे इनको तो हरा देंगे यार, या क्या है, चलो वेस्ट इंडीज़ से हार गए तो क्या है, आयरलैंड है ना, जिम्बाब्वे है ना, हरा देंगे। वेस्ट इंडीज़ वाला मैच आप हार गए, नीचे आए ना, अरे आयरलैंड है ना यार, आयरलैंड को तो हरा ही देंगे, कौन सा मसला है, आयरलैंड से हारेंगे क्या। आयरलैंड और जिम्बाब्वे का I guess match tie हो गया, कोई बात नहीं यार, एक पॉइंट मिला ना, आयरलैंड को तो मार देंगे, मार दिया उन्होंने आपको। फिर आप जिम्बाब्वे से जीत गए, 160 19 उन्होंने कितने मारे इमरान नज़ीर ने, क्या हुआ, बाहर हो गए ना।
हम्म वहाँ बहुत धन्ना,
वो टीम भी आपने गलत भेजी थी, सारे आपने ऐसे प्लेयर उठा के भेज दिए थे कि बस जो खेल रहे हैं वो ये टीम भी आपने ऐसे ही भेजी है।
चाहे बॉब वुलमर भी बेचारे,
वैसे एक में,
मोहम्मद वसीम जूनियर क्यों नहीं है टीम में, जिसने 2023 के वर्ल्ड कप में वनडे में अच्छा परफॉर्म किया।
बॉब वुलमर चले गए।
आमिर जमाल ऑस्ट्रेलिया में करके आया ना, क्यों नहीं है टीम में? वो इसलिए कि T20 में नहीं, PSL में नहीं चला, तो PSL में जो चला बेचारा बॉलर वो तो है नहीं।
मगर उस बात आपकी ठीक है, मगर उसकी किसकी जगह आप आमिर और उसको एडजस्ट करते हैं वसीम को?
आपको याद है आमिर जमाल ने लास्ट ओवर किया था अगेंस्ट इंग्लैंड और मैच आपको जितवा दिया था। उस मैच के बाद आपको ड्रॉप ही नहीं करना चाहिए था आपको।
नहीं, वो तो ठीक है चलें, मगर आप किसकी जगह आमिर और उसको वसीम जूनियर को लाएंगे? शादाब की जगह लाएंगे?
Shadab is not a leg spinner anymore. Shadab is not a proper batsman anymore. किस लिए खिला रहे हैं भाई?
बट don't you think Shadab की जगह भी अगर हम उसको रिप्लेस भी करते हैं तो किसी ऑलराउंडर के साथ ही करें?
मोहम्मद वसीम जूनियर वो अंडर 19 में बैटिंग करता था यार,
अंडर 19 में करता था, मगर मैं इंटरनेशनल क्रिकेट में फिर भी
चांस तो देना। अभी छक्का मारा था आप शाहीन आफरीदी को, वो छक्का शादाब के नहीं मार सकते थे।
वो ठीक है, मगर फिर भी चलें उसको छोड़ दें। एक मेरा एक दो सवाल हैं। एक तो Abrar has never played international tournaments, World Cup type tournaments, उसको लाना मुझे लगता है वो ज़्यादा बेंच पे ही होगा
अबरार देखें ना, अबरार ने नहीं खेला ना, ये तो प्लस पॉइंट है। किसी ने अबरार को भी नहीं खेला है, और अबरार इंग्लैंड को बॉलिंग कर चुका है टेस्ट मैच में जो पहली सीरीज़ की थी।
एज अ मिस्ट्री स्पिनर। ठीक है, दूसरा मुझे
अबरार आपका मिस्ट्री स्पिनर हो सकता है अगर आप चाहें खिलाना। अगर आप बादशाह सलामत के पक्के दोस्त जो है वो बैठ जाएं और वो खेल ले, वो बादशाह सलामत के पक्के दोस्त नहीं बैठेंगे, वो खेलेंगे।
ठीक है, दूसरा मुझे बताएं impact of Gary Kirsten and Jason Gillespie coming in to the team, अब वो अभी ही आए हैं, मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि टर्न अराउंड कर देंगे, बट एज your expertise आप शायद दोनों को भी जानते हैं, कोचिंग को भी आपने डेप्थ में देखा है, do you think impact हो सकता है?
भाई। 96 में डेव वॉटमोर ने जितवाया था वर्ल्ड कप श्रीलंका को, क्या तीर मार लिया आके उन्होंने, कुछ भी नहीं किया। एशिया कप शायद जितवाया था उन्होंने, वो नए नए आए थे, उसके बाद क्या किया? ये प्लेयर्स जो है, प्लेयर पावर इतनी स्ट्रांग है ना कि ये मतलब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी आ जाए ना इनके सामने, चले प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से भी आप तगड़ी चीज़ लें तब भी नहीं करेंगे कुछ, जब तक इनका दिल नहीं जाएगा।
चलें वो तो ठीक है, मगर एक क्वांटिटेटिव एनालिसिस अगर आपको क्या लगता है वो क्या कर सकते हैं, इस पे तो हम बात कर सकते हैं ना।
देखिए गैरी कर्स्टन जो है वो इस वक्त दुनिया के जो मोस्ट सक्सेसफुल कोचेज में से एक है। अगर उसकी बात मान ली ना इन्होंने तो अल्लाह की मतलब कसम चल जाएंगे अगर मान ली। लेकिन ये प्लेयर्स हमारे तो गैरी कर्स्टन से ही बड़े हैं ना, मसला ये है। क्या किया गैरी कर्स्टन ने, कितने T20 खेले, हमने खेले, हम तो नहीं सुनेंगे, ये प्रॉब्लम है। वॉटमोर के साथ भी तो यही किया था। वॉटमोर आपका इतना लेजेंड कोच था, कुछ नहीं किया उसने आके।
चलें एक काम करते हैं, इस टीम को बिल्कुल ही निपटा देते हैं, रियलिटी में अपनी फिक्शनल वर्ल्ड में चलते हैं। What's your ideal team right now with the given players available?
देखिए आप ओपन कराए साइम अयूब और फ़खर ज़मान से आप ओपन कराइए, मैं हटा दिया, मैंने आपके कहने से पहले ही हटा दिया, ठीक है।
अब आप अपनी टीम बनाएं, ठीक है, हाँ आप बाबर को भी हटा सकते हैं टीम से, ठीक है ठीक है,
मोहम्मद हारिस का है, क्यों नहीं खिला रहे उसको?
मोहम्मद हारिस को आप, ठीक है,
उस्मान खान को क्यों नहीं खिला रहे? इमरान नियाजी ने, अगर इमरान खान नियाजी जो वो है वो वाला नहीं दूसरा वाला, जब वो चल रहा था क्यों आपने ड्रॉप किया? सलमान अली आगा को क्यों हटाया आपने?
चलें आप अपनी प्लेइंग 11 बनाएं ना।
वही तो कह रहा हूँ, सलमान अली आगा क्यों हटाया आपने? इफ्तिखार को आप नीचे क्यों खिलाते हैं इतना? नंबर 4 पे क्यों नहीं खिलाते हैं आप? इस टीम में अगर आप रिजवान और बाबर को भी निकालते हैं तो टीम चल जाएगी। रिजवान और बाबर का प्रॉब्लम यह है कि वो पर्सनल उसके लिए खेलते हैं, सीधी सी बात है, बिल्कुल ना दो राय नहीं है।
खैर मैं इस पे इख्तिलाफ करता हूँ, खैर रिजवान के केस में तो बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ है रिजवान में,
क्या आप कर लें इख्तिलाफ किसके पर्सनल नहीं है। आपने वो न्यूजीलैंड वाला मैच देखा जिसमें 90 पे गए थे, सही है। दूसरे एंड पे वो है मोहम्मद नवाज है, उसने सिंगल लिया, नवाज को बैटिंग दी और ये वही इनका रिएक्शन था, वो यार उसने 3 छक्के मारे, ठीक है, सिंगल लिया, फिर आगे टुक सिंगल 19वें ओवर में है ही ऐसा, ये हर वक्त ऐसा ही होता है।
ठीक है, वो इंस्टेंस वाइज आपकी बात ठीक है, मगर कंसिस्टेंटली उसने रन भी अच्छे किए हैं, स्ट्राइक रेट भी उसका बेहतर रहा है और एंकर रोल भी उसने प्ले किया है,
कोई कौन सा स्ट्राइक रेट बेहतर है मेरे भाई, कहाँ स्ट्राइक रेट बेहतर है? आप देखो स्ट्राइक रेट बेहतर मैं बता दूँ कैसे होता है। इनको बॉलिंग नहीं आती, सच मुझे बैटिंग नहीं आती, मैं 3 बॉलिंग की टोक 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 6, 4 बॉलों पे 6 रन हो गया, 150 स्ट्राइक रेट।
तो ठीक है 150 हो गया ना।
हाँ 3 बॉलें जो टुक की भाई, उसका क्या हुआ?
आप तो ओवरऑल देखेंगे ना, अगर आप डॉट बॉल की,
नहीं खाले यार देखो, जो आदमी मैच पूरा देख रहा है ना उसका पूरा ब्लड प्रेशर हाई करके आप पूरा बॉइलिंग पॉइंट पे ले आके फिर 2 छक्के मार के डिश नीचे, ऐसे नहीं होता। कंडीशन देखो भाई, दूसरी टीमें 6 ओवर में, दूसरी टीमें 6 ओवर के अंदर जो हैं वो 70 80 90 मार रही हैं, आप 40 पे खुश हैं।
अच्छा चले ना हम वापस आते हैं, अपनी टीम तो कंप्लीट करें आप।
तुर्रम खान ये देख बेटा 40 कोई आउट नहीं हुआ, लाना तो कसम से यार।
अच्छा चले ना वापस आए, आप अपनी टीम तो बनाएं।
साइम फखर, तीसरे पे आप मोहम्मद हारिस बोला आपने मुझे, 4 हो गए।
उस्मान, मोहम्मद हारिस, ये चार रखिए आप ना, ठीक है। आपने चार एक्सप्लोसिव बैट्समैन रख लिए।
ठीक है,
अगर आप इफ्तिखार या बाबर रखते भी हैं तो कोई मसला नहीं, ठीक है, रखिए आप इफ्तिखार, बाबर, जिस आपका जो दिल चाहे आप उसमें रखिए।
ठीक है,
रिजवान भी रखिए आप, रिजवान कीपर आपका इसमें सबसे अच्छा है, इसमें कोई मंग।
ठीक है।
मगर जब उस्मान खेल रहे हो तो उस्मान से कीपिंग कराइए आप, आपके एक बैट्समैन और ऑप्शन रखिए आप, बाबर को खिला लीजिए आप, सही है। आजम को नहीं खिलाइए प्लीज़, आजम को नहीं, सही है, हाँ ठीक है।
इफ्तिखार, हम 6 तो हो गए ना कवर हमारे, 7वें पे आ जाते हैं,
इमाद वसीम आपका ये जो है, अबरार को रखिए, चलिए अबरार को ना रखिए, उसामा मीर को रख लीजिए, जिसने इतनी बेचारे ने मेहनत करके 25-26 विकेटें ली हैं, आप उसको क्यों इतना डिस्कार्ड कर रहे हैं ऐसे।
7वां, 8 हो गए,
उस्मा ये आपका मोहम्मद वसीम जूनियर क्यों नहीं रख रहे आप, ठीक है।
ठीक है, 9।
आमिर को रखिए, कोई इशू नहीं मुझे, आमिर आपका एक्सपीरियंस है उसका। शाहीन आफरीदी सही है, शाहीन आफरीदी सही है, लेकिन उसको ये बताएं कि बेटा अगर तुम नहीं चलोगे तो बाहर बैठोगे, क्योंकि वो मोस्टली मैचेस में उनको अचानक हो जाता है ये क्या हुआ। जब उनको उन्होंने छक्का मारा था मैथ्यू वेड ने, जब कैच ड्रॉप हुआ था उस हसन अली ने जो किया था, उसके बाद क्या क्लास 2 के बच्चे थे वो, हाँ मेरा कैच ड्रॉप किया, ये लो तो छक्के और मारो, क्या बात है यार, मजाक चल रहा है, इंटरनेशनल मैच खेल रहे हैं, इस किस्म की तुम्हारी हरकतें होती हैं। तो मेंटली इनको फिट, आप टफनेस तो दीजिए। शाहिद आफरीदी ने उस वक्त कहा था कि भाई ये क्यों दो छक्के खाए, मगर खाए हैं उन्होंने। इसी तरह से वो करते रहते हैं नॉन स्टॉप। हारिस रऊफ को भाई पहले बताओ तो भाई, कोई खड़ा करे कि भैया तू इंटरनेशनल क्रिकेटर है, हाँ ये लालू खेत में मैच नहीं हो रहा, ये डिफेंस स्टेडियम में मैच नहीं हो रहा कि टिप्पे मार मार के उनको आउट कर रहे हो। पूरे 4 ओवर में वो पिटते, 3.5 ओवर में वो पिटते रहते हैं और आखिरी 3 बॉलों में विकेट लेते हैं, सब बाबा करने लगते हैं उनकी, तो वो तो नहीं, प्लीज़ उनको हटाइए। ये शाहीन है, ये अब्बास आफरीदी है, आमिर जमाल है, क्यों नहीं खिला रहे हो भाई? खिलाओगे तो वो परफॉर्म करेगा ना, ऐसे ही बैठे बैठे थोड़ी परफॉर्म करता है।
अच्छा, इन सब बातों में बताएं नसीम शाह कहाँ गया?
परमानेंट मेंबर है वो, साइड में रखिए उसका, वो परमानेंट मेंबर है, उसको खिलाना ही खिलाना है आपको।
अच्छा
लेकिन भाई उसको खिलाएं भी तो तमीज़ से खिलाएं ना, उसको फील्ड तो उसकी मतलब की देना। आप ये थोड़ी कि सारे, मुझे बताइए दुनिया की हर टीम जो है जब आखिर में 2 रन रह जाते हैं तो प्लेयर्स करीब में लाते हैं, एक हम है खाली, सबसे साइड में जाओ, क्यों जाओ भाई बाहर? वो छक्का नहीं मारेगा, वो उसका मेंटल लेवल आप वाला नहीं है कि मैं छक्का मारूंगा टीवी पे नजर आएगा, वो सिंगल लेगा। तो आप ये करें ना।
नहीं, वैसे अभी वो इंजर्ड है नसीम शाह
अच्छा चलें, नहीं,
नहीं टीम में है, टीम में है भाई
टीम में है।
he'll be in playing 11,
तो अभी हमने जो बातें की उसमें नसीम शाह नहीं था।
नसीम शाह, देखिए वो टीम का मेंबर है, हम 10 की बात करें, वो 11वां है,
अच्छा,
वो प्लेइंग 11 में होगा।
उसे खिलाना है आपको।
वो तो लाजमी हिस्सा है।
नहीं, वो तो शुरू में वो प्लेइंग 11 में होगा I believe. मेरा जो मानना है कि बाबर जो है अब्बास आफरीदी की जगह हारिस रऊफ टीम में होगा, अब्बास आफरीदी बाहर जाएगा और नसीम अंदर आएगा।
अगर थोड़ी सी इनको चाहिए कि अगर चाह रहे हैं ना जीतना तो ये उल्टा करें, इनको अब्बास आफरीदी को खिलाना चाहिए, उस वक्त आपका सबसे फॉर्म में वही है। और हारिस रऊफ से बेटा तू बाहर बैठ। अमेरिका आयरलैंड और कनाडा के खिलाफ तुम्हें खिलाएंगे, तुम्हें इंडिया के खिलाफ नहीं खिलाएंगे।
ठीक है। मेरी जो टीम, अगर मुझे जो साइकी है और जो ट्रेडिशनल वो है कि ये इमाद और शादाब दो ऑलराउंडर्स के साथ जाएंगे। अबरार बहुत पहले, अबरार को शायद दूसरी टीम के साथ चांस दिया जाए, बट मुझे नहीं लगता अबरार को प्रेशर मैचेस में डाला जाएगा।
देखिए दुनिया भर में होता ये है, आप टीमें जो हैं आप पूरा स्क्वाड खिलाते हैं, हम नहीं खिलाते। ये हमारी सबसे बड़ी गलती है। हम जो देखिए विनिंग कॉम्बिनेशन वाली बात अब पुरानी हो चुकी है, अब वो वाली बात नहीं कि विनिंग कॉम्बिनेशन को हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। आप क्यों नहीं डिस्टर्ब करेंगे? फिर 15 लेके क्यों जा रहे हो भाई? अगर देखिए जब आप मिनोस के अगेंस्ट खेलेंगे, आप अमेरिका के अगेंस्ट खेलेंगे, उन्होंने अबरार को नहीं खिला हुआ।
ठीक है, वो तो सिचुएशन वाइज
आप आयरलैंड के अगेंस्ट, उन्होंने अबरार को नहीं खिला हुआ। आप इनके कनाडा के अगेंस्ट, उन्होंने अबरार को नहीं खिला, उसको खिलाओ ना भाई वहाँ पे।
क्या है?
ठीक है।
अच्छा, इंडिया के खिलाफ जो हमारा मैच होगा तो कोई चांस है कि वर्ल्ड कप में हम उनको हरा दें फाइनली? क्योंकि हमने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी में हराया था ना उनको,
देखिए जिस दिन आप देखिए
नहीं, हमने वर्ल्ड कप में भी हराया है
वर्ल्ड कप में भी हरा दिया।
वर्ल्ड कप में हराया है, आप जिस दिन जब सोच के जाते हैं ना कि इस दफ़ा हम इंडिया को हरा देंगे, आप नहीं हराते। जिस दफ़ा आप सोचे थे हम नहीं हराएंगे, आप हरा देते हैं। तो इस दफ़ा आप मत सोचिए, कुछ भी ना सोचिए।
अच्छा,
और T20 is a good game of chances, even कर जाता है।
मौका मौका वाला नहीं करे।
खैर, what's your top 4 teams for this World Cup जो सेमीफाइनल्स खेलेंगे?
ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, ठीक है यार, देखो इंग्लैंड होनी चाहिए, लेकिन इंग्लैंड की खालिया परफॉर्मेंस ऐसी नहीं है ना कि वो उनको आप कहें, वो अभी पिछले वाले वर्ल्ड कप में भी अच्छा नहीं चले थे।
ठीक है, ओके।
इंडिया
इंडिया हो सकती है, इंडिया हो
अच्छा, साउथ
इंडिया होगी।
सकती है,
अफ्रीका का नाम आया अभी। साउथ अफ्रीका की मेरे ख्याल से सिलेक्शन में अभी उनका कोटा सिस्टम का प्रॉब्लम आया है, नहीं किया?
मगर उनने नहीं किया, उस पर नहीं किया। उसने मार्करम ने यही कहा है कि भाई जो मैं टीम ले जा रहा हूँ वो ले जाएंगे मुझे, क्योंकि हर देखिए ये हमारे यहाँ ज़्यादा उड़ती है चीज़ें वाली।
ठीक है, अच्छा वहाँ नहीं है,
92 के वर्ल्ड कप में, 92 के वर्ल्ड कप की सेमीफाइनल से पहले ये हुआ था कि मंडेला सदर बन गया और वो टीम को वापस बुला लेगा, उस सारे जो है उसमें कोई ब्लैक शामिल नहीं है, ठीक है। हमारे यहाँ अखबार चला रहे थे, उनके यहाँ पता भी नहीं था मंडेला को कि क्या हो रहा है, वो पूरी टीम खेली है।
ठीक है।
अच्छा, ये राउंड मैचेस से अगर हम आगे जाएं तो अगर पाकिस्तान हाइपोथेटिकली स्पीकिंग अगले राउंड में चला जाता है।
ये एक है। अच्छा, सुपर 8 के लिए उसमें सुपर 8 में जाके आपको टॉप 4 में पहुंचना पड़ेगा, वो आपका मुश्किल है, सही है।
अच्छा, मुश्किल है।
इसलिए कि देखिए आप अभी से वर्ल्ड कप जीते हुए हैं दिमाग में अपने, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। दूसरी टीमें ये नहीं करती, दूसरी टीमें जाके वहाँ पे देखती हैं फिर जीतती हैं। आप जीते हुए हैं, कोई हरा दे आपको तो अपनी हमें हरा दिया वरना हम जीत रहे थे, ये एक प्रॉब्लम है और ये रहेगा। इंग्लैंड डिफेंडिंग चैंपियन है, बहुत मुश्किल है इंग्लैंड का पहुँचना, लेकिन मैं चाहता हूँ कि प्लेयर्स उनके अच्छे हैं। वेस्ट इंडीज़ होम कंडीशंस हैं, उनको पहुँचना चाहिए, लेकिन मुश्किल है, ठीक है।
टीम अच्छी नहीं है।
हाँ, ऑस्ट्रेलिया सबसे इस वक्त स्ट्रॉन्ग टीम है इस वक्त आपकी।
आपकी साउथ अफ्रीका अच्छी टीम है, लेकिन वो सेमीफाइनल तक का मैं बता रहा हूँ इनको, वो सेमीफाइनल में पहुंच के हार जाएगी, चांसेस तो यही है। फिर आपका इंडिया है, इंडिया की बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, इंडिया के प्लेयर्स अच्छे हैं, ठीक है। और इंडिया जो है वो मैच में जाके इंडिया,
मैं यही न्यूजीलैंड पे आने वाला था।
न्यूजीलैंड मेरी 1992 से मेरी टीम है, पाकिस्तान नहीं है मेरी टीम, मेरी हमेशा न्यूजीलैंड होती है। जीतते हैं, हारते भी हैं तो खेल के हारते हैं, हमारी तरह सरेंडर करके नहीं आ जाते वहाँ पे, कोई बात नहीं, मगर फाइनल में पहुंच के हारते हैं, ठीक है।
लेकिन हारते बहुत ज़्यादा ही हैं वो बड़े मैचेस में।
हमारी तरह थोड़ी कि हम बस हार गए क्वार्टर फाइनल में बस, कोई बात नहीं।
वैसे उनको भी न्यू चोकर्स का तो वो लेबल मिल गया है।
देखिए यार, न्यूजीलैंड की बी टीम आई थी हमारे यहाँ, क्या किया उन्होंने।
हमारा तो छोड़ दें, मैं सिर्फ ओवरऑल।
मुझे न्यूजीलैंड देखिए, उनकी फाइटिंग स्पिरिट जो है, प्लस रविंद्र जडेजा जो है, वो रचिन रविंद्रा जो है वो अभी तक T20 में चला नहीं है, वनडे में भी नहीं चला था, वनडे में क्या किया T20 में भी कर सकता है।
उनका कैप्टन बहुत।
उनका कैप्टन जो है ना वो कैप्टनसी करता है जो Babar Azam को करनी चाहिए। जो ओपनर है उससे ओपन करा रहा है, केन विलियमसन खुद ओपन तो नहीं करने आ रहा ना भाई, सही है, वो ओपनर से ओपनिंग करा रहा है। अगर मार्क चैपमैन है तो उसको नंबर 5 पे खिला रहे हैं ना, क्योंकि वो हार्ड हिटर है। इसी तरह से वो मिचेल सैंटनर को इस्तेमाल कर रहा है ना बॉलिंग में, वो साउथी और बोल्ट के ऊपर रिलाई कर रहे हैं ना, वो उसके साथ हैं, वो डेरल मिचेल को खिला रहा है ना, वो जिमी नीशम को खिला रहा है ना, वो पूरी प्रॉपर टीम बना के खेल रहा है।
वाह।
आप तो नहीं करते ये चीज़।
अच्छा, क्योंकि आपने कहा आपकी न्यूजीलैंड टीम है, तो जब इंग्लैंड से वो लास्ट ओवर में वो जिस तरह से रूल्स की वजह से हारे, तो आपने कैसा फील किया उस वक्त?
हाँ बिल्कुल गलत किया ये। उस दिन एक मैं बताऊं,
मैं वैसे तो मैं लंदन में ही था उस वक्त जब ये।
उस दिन एक बहुत बड़ा मसला था, फेडरर का फाइनल चल रहा था विंबलडन का, और ये चल रहा था, मैं दोनों स्विच कर रहा था।
हाँ बिल्कुल।
मुझे फेडरर भी पसंद है, मुझे ये भी, मेरा सारा गुस्सा फेडरर पे निकला था, वो हार रहा था, <laughs> सही है। मैं यहाँ पे जब मैं वो देखा चौका हुआ है तो मुझे धर्मसेना पे गुस्सा है। मैं धर्मसेना को हमेशा से अंधा अंपायर कहता हूँ, ठीक है, आज से नहीं हमेशा से, जब से वो अंपायरिंग में आया। धर्मसेना ने भंड मार दिया, मुझे देख के गुस्सा भी आया, मुझे पता था वो चौका नहीं, वो जो है वो आपका एक तो नंबर थ्रो ओवर थ्रो गलत थी, जी हाँ, और 6 रन भाई 5 रन हुए ना यार।
6 रन हो गए ना वो तो। हाँ।
मगर ये है इंग्लैंड जीत गया, हमदर्दी इंग्लैंड के साथ भी थी कि वो आज तक कभी जीते नहीं थे, कोई भी टूर्नामेंट नहीं जीते थे वो सिवाय एक T20 world cup के, तो इंग्लैंड से भी थी। न्यूजीलैंड ने जिस फाइटिंग स्पिरिट का मुजाहरा किया और जिस आपका टीम स्पिरिट का मुजाहरा किया, एग्जैक्टली वो न्यूजीलैंड को आपको कहाँ से कहाँ पहुंचा सकती।
स्पोर्ट्समैनशिप का मतलब, स्पोर्ट्समैनशिप भी थी बहुत सी उनकी, उनके कैप्टन की भी।
अच्छा, मुझे इंडिया पे आना है। इंडिया सिग्निफिकेंटली ग्रो किया है एज BCCI, वो तो डोमिनेंट क्रिकेट में है, मगर एज अ टीम भी बहुत ग्रो किया है। मगर व्हाट्स वन थिंग जो कन्वर्ट नहीं कर पा रहे वो अपनी टूर्नामेंट विन्स को final, semifinal, final, semifinal में आके, निकल से 2013 में इन्होंने लास्ट टूर्नामेंट,
ICC champions trophy जीती थी।
उसके बाद से they हमेशा स्ट्रांगली आते हैं, करते हैं, मगर फिनिश नहीं कर पा रहे वो।
यार देखिए, प्रॉब्लम ये है कि उनके अभी तो पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा है ना। कोहली को क्यों हटाया गया था कैप्टनसी से? पॉलिटिक्स की वजह से। तो आपने कैप्टन जो जीत रहा है, फिर आपने शिखर धवन जैसा आदमी है उसको टीम में नहीं रखा हुआ है, जो किसी भी टीम में आंख बंद करके रखा जाना चाहिए, जिसको जो उस इवेंट में भी शामिल था।
बट हाँ, वो ठीक है आपकी बात, पॉलिटिक्स वगैरह, मगर उनकी टीम वैसे ही बहुत स्ट्रांग होती है, मगर कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है।
कुछ ओवर स्ट्रांग हो जाती है ना वो टीम।
अच्छा,
देखिए, हर टीम के अंदर जब 83 में इंडिया वर्ल्ड कप जीती है तो सारे जो प्लेयर्स थे यूटिलिटी प्लेयर्स थे ना, कि बॉलिंग भी कर लेते हैं, बैटिंग भी कर लेते हैं, मोस्टली जो थे। कोई यकीन नहीं कर रहा था कि वो जीतेंगे, मगर वो इसलिए कि वो जो लेवल था उनका सुपर होने का, उससे नीचे थे। इंडिया की जो टीम आती है वो सुपर लेवल पे आती है इस वक्त। Hardest hitting batsman Rohit Sharma, best batsman Kohli, best allrounder उनके तो वही उसको कहते हैं आपका पांड्या को, best bowler Bumrah one of the best तो है ही है ना, बेस्ट स्पिनर जडेजा रखा हुआ है, बेस्ट आपका विकेट कीपर पंत रखा हुआ है, बेस्ट आपका जो है वो सिराज है, वो ये सब अच्छे हैं भाई।
और है भी।
सब अच्छे जो होते हैं ना, फिर सब अच्छों के साथ यही होता है। साउथ अफ्रीका के साथ क्या होता है, सब अच्छे होते हैं उनके, लेकिन ऑन that day जब होता है सब अच्छों में से सब अच्छे नहीं रहते ना फिर।
वो आपकी कहते हैं स्ट्रेंथ आपकी दुश्मन हो जाती है, वो मसला
बट हाँ,
हाँ, वो बहुत ज़्यादा
है।
बट मुझे उनकी टीम हमेशा से बहुत स्ट्रांग रही है, बट I think last में pressure is getting the best out best
स्ट्रांग आते हैं। बिल्कुल।
लेकिन last time तो मतलब ऑस्ट्रेलिया ने लाजवाब ही कर दिया था उनको।
bad out of it, best out of it. हाँ, वो तो वनडे में था, मगर मैं सिर्फ ये
वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में भी किया था, ऑस्ट्रेलिया नहीं किया था।
हाँ कि वो आखिर में आके कुछ ना कुछ रह जा रहे हैं।
देखिए, ऑस्ट्रेलिया क्यों जीतता है? ऑस्ट्रेलिया के पास ग्लेन मैक्सवेल रोज़ नहीं चलता, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के पास रोज़ आपका हेजलवुड नहीं चलता, रोज़ाना जो है वो आपका ट्रेविस हेड नहीं चलता। वो जिस दिन चलते हैं ना वो जीत जाते हैं।
मगर ऑस्ट्रेलिया की एक तो वर्क एथिक्स और जो माइंडसेट है ना, I think वो बहुत ही आगे है बाकी टीमों से।
तो ये थोड़ा समझाए ना कि
जब अंदर जाके आप जो प्राइम
ऑस्ट्रेलिया का
देखिए मैं बताऊं
की भी जो सीरीज है टेस्ट में, जो इनसाइड स्टोरीज और जिस तरीके से उनका जो बिलीव होता है ना सिस्टम में, और जो आने का इसमें भी अभी जो पैट कमिंस का जो मशहूर हुआ है, उससे वो जो एक होस्ट पूछती है कि आपकी which are your top 4 teams, तो कहते हैं Australia and I don't care less about any other team.
exactly Confidence, अपनी टीम पे कॉन्फिडेंस। देखिए क्यों वो बेस्ट प्लेयर सेलेक्ट कर रहे हैं फर्स्ट क्लास आपके उससे टूर्नामेंट से, वो बेस्ट प्लेयर सेलेक्ट कर रहे हैं अपनी टीम की रिक्वायरमेंट के उससे। पैट कमिंस का कोई फुप्पे का बेटा नहीं है टीम के अंदर, या मतलब पड़ोसी के रिश्तेदार का बेटा नहीं है कोई टीम के अंदर, सही है। कोई सेम क्लब में खेलने वाला दोस्त नहीं है उनका टीम के अंदर। सारे वो प्लेयर टीम में होना चाहिए। आपका तो उल्टा केस है, आप तो वो दोस्त है नहीं, आपको
आप हमें छोड़ देना, आप हमें छोड़ दें,
नहीं कैसे छोड़ दें
आना पड़े। आपको अगर जीतना है
आप हमें छोड़ दें,
वो, ये असल में ये शायरी नहीं पढ़ते ना।
आपको
जॉन मैंने कहा था किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी ज़िंदगी की आदत हो।
चलें।
तो आपके साथ प्रॉब्लम ये, आप ऑस्ट्रेलिया को फॉलो नहीं कर सकते। ऑस्ट्रेलिया जिस तरह
तो समझा ना ऑस्ट्रेलिया का
वो तो फिर
खेलती है,
स्ट्रक्चर क्या है,
ग्रास रूट में उनका कल्चर बहुत स्ट्रांगली है,
देखिए हमेशा से
वही तो समझना है।
एथिक्स बहुत बिल्ट इन है, वर्क एथिक।
अगर उस्मान ख्वाजा पाकिस्तान में होते, सही है, टीम में आ सकते थे कभी?
नहीं आ सकते थे, वहाँ खेल सकते। ठीक है, अगर फवाद अहमद जो उनका अफगानिस्तान का लेग स्पिनर जो गया था वहाँ, अफगानिस्तान पाकिस्तान का जो भी था, वो खेल सकता था पाकिस्तान में? कभी कभी नहीं खेल सकता था, वहाँ खेल सकता है। वो प्रॉपर मुल्क है जहाँ प्रॉपर क्रिकेट होती है। आपकी तरह नहीं कि आपने सबसे लल्लू आदमी को कैप्टन बनाया हुआ है, आपको पता है वो सबसे बुरा कैप्टन है, लेकिन फिर भी आपने उसको कैप्टन बनाया हुआ है। आप
बस एज अ बैट्समैन की तरह रेट कर रहे हैं आप। चले वही रही है तो बोल देता हूँ,
one of the best in the world is, if not the best, Babar Azam, if not the best, one of the best in the world. उससे अच्छा बैट्समैन हो ही नहीं सकता। आप उस बेवकूफ़ को कैप्टन क्यों बना रहे हैं? तेंदुलकर को कैप्टन बनाया था, क्या हुआ था? तेंदुलकर कैप्टन से हटाया, फिर क्या हुआ?
बहुत कमेंट सेक्शन में लड़ाई होने वाली है।
एग्जैक्टली।
<laughs>
क्यों तेंदुलकर को आपकी कैप्टनसी पर?
नहीं, I am fine with this.
exact भाई, तो Babar Azam जो है दुनिया का बेहतरीन बैट्समैन है। ये सारे टुच्चे हैं उसके सामने, सब टुच्चे हैं, लेकिन जितने टुच्चे वो हैं कि उतना टुच्चा कैप्टन है बेचारा।
चलें ठीक है,
अरे भाई ऑस्ट्रेलिया समझना ना, ऑस्ट्रेलिया का क्या क्या
ऑस्ट्रेलिया पे ही।
कल्चर ऑस्ट्रेलिया में कल्चर, क्रिकेट का कल्चर है, आपके पास नहीं है।
स्ट्रक्चर क्या है।
ठीक है, काम खत्म। ऑस्ट्रेलिया के पास जो जितनी स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं ना, वो दुनिया में किसी टीम के पास नहीं है। शायद साउथ अफ्रीका, शायद इंग्लैंड थोड़ा बहुत, क्योंकि वो वहाँ उनके प्लेयर्स जाते हैं, खेलते हैं, सब कुछ है। इसके अलावा तो कुछ भी आप,
अच्छा, हमारे यहाँ जो ये departmental cricket versus regional cricket की जो मसला शुरू हुआ था इमरान खान साहब के ज़माने में, क्योंकि अगर if I am not wrong उन्होंने डिपार्टमेंटल क्रिकेट बंद कर दी थी और रीजनल क्रिकेट शुरू करवा दी थी,
हाँ, वो वर्ल्ड कप जीत गए हम लोग जाके, बातें थी उनकी भी भाई, वो इतना सा टिग्गा सा मुल्क है, उसमें 8 टीमें खेलती हैं। आपका इतना बड़ा मुल्क है, उसमें 8 टीमें खेलेंगे क्या?
और फिर काफ़ी ब्रेड एंड बटर लोगों का बंद कर
यार
तो वो तो
हुआ है।
देखिए, क्रिकेट खाली आपका क्रिकेट जो है ना, आपका क्रिकेट वो नहीं है कि आप सुबह, ऑस्ट्रेलिया में आइडियल कंडीशंस हैं, सुबह गए स्कूल गए, स्कूल में भी क्रिकेट हो रही है, ठीक है, घर आए वापस, खाना खाया, कारी साहब आए उनसे पढ़ा, फिर गए फिर क्रिकेट खेली आपने, वापस आए आपने घर में टीवी मैच आ रहा है वो भी देखा, पढ़ाई भी कर रहे हैं, क्रिकेट भी खेलें।
समझाएं कि हुआ क्या था वो।
आप क्या क्या है वो भाई, सुबह उठो, लड़ लड़ के मर मर के स्कूल जाओ, स्कूल से लड़ लड़ के मर के वापस आओ, घर में आओ, चिक चिक खाना खाओ, कारी साहब से पढ़ो, स्कूल का पढ़ो, कोई बाहर नहीं जाएगा, गर्मी हो रही है, शाम को थोड़ी देर के लिए बाहर जाओ, क्रिकेट खेलो और बस वापस आ जाओ। फिर हमारे यहाँ ये है भाई, ये आइडियल सिचुएशन है।
और क्रिकेट भी अब देखो तो बहुत स्पेस श्रिंक हो गया है।
मोस्टली लोग जो हैं जो क्रिकेट खेल रहे हैं वो एज अ पेशा खेल रहे हैं, उन्हें घर में पैसे देने हैं।
देखिए जब हम छोटे थे ना, और यहाँ तो लोग शौक से नहीं खेल पाए, जब हम छोटे थे तो इतनी गाड़ियाँ बाइक्स नहीं होती थी। अब तो ज़ाहिर है कि मैं अपने बच्चे को भी गली में क्रिकेट खेलने ना भेजूँ कभी।
एग्जैक्टली। तो और देखिए ऑस्ट्रेलिया में जो है उनको एक आपका सपोर्ट सिस्टम है ना, सब है।
ग्राउंड्स है उनके पास, स्ट्रक्चर है।
यहाँ पे क्या है, पैसे भी अपने, जब जब आप गली मोहल्ले का मैच खेलेंगे तब भी आपको ग्राउंड वाले को पैसे देने हैं, जब आप इंटरनेशनल फर्स्ट क्लास मैच खेलेंगे तो आपको जो है वो जूते आपके जो है वो पूरे सीज़न चलने हैं, आपके ये यूनिफॉर्म पूरा सीज़न चलना है, बैट बॉल पूरा सीज़न, आपको कोका बोला नहीं,
अच्छा
और जो सरकारी ग्राउंड है ये लोग भी पैसे लेते हैं।
कुछ ही नहीं। क्या कौन सी सपोर्ट है यहाँ पे? उस सपोर्ट को भी हटा दिया इन्होंने आके कि आठ टीमें बेस्ट लाएंगे। क्या हो गया
चलें,
ये मसला समझाया तो थोड़ा सा ना, हम तो थोड़ा हवा में बातें ही ना।
भाई? वो ऑस्ट्रेलिया में खेल के आए थे, मिड 80s में गए थे। स्टीव वॉ ने अपनी बुक में लिखा है कि मैं इनका रूममेट था, तो कह रहे हैं कमरे में बंक बेड था, शायद वो नीचे था या मैं ऊपर।
इमरान खान साहब।
क्या जैसे ही रात में लाइट बंद हुई है तो इमरान खान ने कहा स्टीव पूछो, और क्या स्टीव वॉ में जितने सवाल थे, क्योंकि मैं ऑलराउंडर था वो भी ऑलराउंडर थे, उन्होंने ऑलराउंडर को एक कमरे में ठहराया हुआ था। दिमाग आप देखिए ना, 80s की बात है, आप ठहराएंगे हमारे तो कैप्टन लग
अच्छा मैं इस पे वापस, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ है,
अरे चलने दो, स्टोरी तो चलने
सही है।
मैं सवाल बताएं क्या पूछे फिर उसने।
दो।
उसने सवाल कह रहे मैं जितने दिमाग में सवाल थे ना मैंने सब पूछ लिया इमरान खान से कि यार ये ऐसे करते हैं वैसे क्यों होगा, इस वक्त ऐसी बॉलिंग, इस कंडीशन में क्या है। उसने सारे ठंडे ठंडे जवाब दिए मुझे सारे, क्योंकि मैं उनकी सेम टीम में हम लोग थे ना एक ही में। क्या फिर जब वो खेल रहे थे मैं उनके साथ खेल रहा हूँ, मैं ड्रेसिंग रूम में इमरान खान के साथ हूँ। इमरान खान वो कल्चर देख के आ गए, उन्होंने कहा कि मैं तो आधा ऑस्ट्रेलियन भी हूँ, ये भी होगा ना कि, तो वो आ गया लेके वो कल्चर। वो भाई वो कल्चर एक सूबे में चल सकता है, ठीक है, वो कल्चर एक मुल्क में नहीं चल सकता जहाँ पे लोगों की रोजी रोटी लगी हुई है। आप घर में अगर किसी खानसामा को भी फारिग करते हैं तो 10 दफ़ा सोचते हैं कि यार अगर इसको कर दिया तो इसको कोई दूसरी नौकरी मिलेगी। आपने सोचा भी नहीं कुछ, खत्म करो डिपार्टमेंट, खत्म हो गया डिपार्टमेंट। आधे लोग करीम चला रहे हैं, आधे लोग आपका कुछ और कर रहे हैं, कोई कोचिंग सेंटर में लग गया क्रिकेट की। क्या हुआ? आप प्रोफेशनल क्रिकेटर्स हैं, आप आयरलैंड की तरह, आप नेदरलैंड्स की तरह, आप वो नहीं है बिट्स एंड पीसेस वाले, सही है। आप प्रोफेशनल क्रिकेटर्स हैं, प्रोफेशनल क्रिकेटर्स नीचे से आएंगे, जब आएंगे नहीं तो क्या होगा?
अच्छा देखिए, एक सिस्टम तो डिसमेंटल कर दिया, तो फिर रीजनल क्रिकेट के लिए क्या किया?
कुछ नहीं किया, वो जैसी चल रही थी उसको बस खाली डब्बे में चेंज किया, पैकिंग चेंज की होगा, चलो स्टार्ट करो। आपने बेस्ट प्लेयर्स लिए उस रीजन के जो भी थे, जिस तरह से भी आपने लिए, वो बेस्ट प्लेयर्स वो नहीं उस लेवल के नहीं थे ना यार। वो लेवल तो वही था जो आप छोड़ के आए। आखिर में जब दोबारा डिपार्टमेंट लाई, जो वज़ीर आज़म चेंज हुए, उन्होंने 10 पॉइंट ले लिए उसमें, तो वापस शुरू करो। ऐसे नहीं होता है भाई। आपने हॉकी तबाह हुई, हॉकी में भी तो सब कुछ चलता था, क्या हुआ? आपने हॉकी अपने हाथों से तबाह की है। इसी वजह जो क्रिकेट के साथ करें वैसी तबाह की। आपने वज़ीर दाखिला को जो है चीफ क्रिकेट बोर्ड का हेड बनाया हुआ है।
पीसीबी का
दुनिया में कहाँ होता है? सिवाय एक जगह हुआ है, देवानंद की फिल्म में हुआ था अव्वल नंबर में, कि वो क्या फॉर्मर कैप्टन, वजीर दाखिला या जो भी थे वो, और क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन। भाई मजाक बनाया हुआ है यार, वहीं से लिया होगा।
वहीं से आइडिया लिए।
आपका अभी प्लेयर पावर की भी बात की और मुझे सिर्फ आप एज ए जर्नलिस्ट, लैंगर के साथ क्या हुआ अभी रिसेंट टाइम में?
अब
देखिए लैंगर के साथ, देखिए लैंगर बहुत एडवांस कोच था, लेकिन वो वहाँ का यूनुस खान था, मैं ये कह रहा हूँ ये सही है करो, वो भाई वो नहीं कर रहे ना, उनको नहीं उठना सुबह 4 बजे। इंजमाम उल हक ज़िंदगी भर जो थे कौन सा प्रैक्टिस करते थे, मैं गवाह हूँ, मियांदाद कोच थे, सब पुशअप्स करें, इंजमाम पहली पुशअप में नीचे गए, दूसरी में नहीं उठे। तो मियांदाद ने कहा कि वो भाई क्या हो रहा है, तो कह रहे यार आप सेंचुरी चाह रहे मैं मार दूंगा, ये नहीं कराए मुझसे। और 82 मारे अगले दिन जाके उन्होंने, कराची में टेस्ट मैच था इंग्लैंड के अगेंस्ट।
अच्छा,
तो भाई हर आदमी की फिजिक अलग होती है।
तो फिर ये जो काकुल अकेडमी पत्थर उठा उठा के तो दुनिया की लेटेस्ट।
आ गए ना आजम खान वहां पे काकुल अकेडमी में पास होके, कैसे पास होके मुझे बता दो भाई।
हाँ, अच्छा नहीं बताइए, पत्थर उठा के तो पहाड़ों पे चढ़ रहे थे, ये कोई जदीद तरीका आया है क्रिकेट
देखिए ये वो चीज़ होती है
ये
सिखाने का?
जब आप सुपर फिट होते हैं तब आप करते हैं। अब आप $6 मिलियन मैन नहीं हैं आप सब के सब, आप लोग नॉर्मल ह्यूमन बींग्स हैं।
अच्छा,
क्या करेंगे आप? आप देखिए इतना थक गए हैं उसके काकुल की ट्रेनिंग के बाद कि फिर ये इनसे परफॉर्म ही नहीं हुआ। आप उनसे क्रिकेट मैचेस खिलवा लेते 5 आपस में, समझ में आता। आप कोई छोटा टूर्नामेंट कर लेते, कुछ कुछ कर लेते भाई।
कोई और?
तो Langer was a strict dad.
Langer तो स्ट्रिक्ट था, मगर लैंगर हमारे यहाँ थोड़ी था, लैंगर तो ऑस्ट्रेलिया में था ना।
अच्छा आपने
ऑस्ट्रेलियन भी तो कभी कभी देखो भाई, आपका रोज दिल नहीं चाहेगा बैठ के पॉडकास्ट करें, आपसे रोज करेंगे आप चिढ़ जाएंगे। आप हफ्ते में 4 दिन कर लेंगे, कहाँ 4 दिन ब्रेक तो मिल रहा है।
सही बात।
लैंगर बहुत स्ट्रिक्ट था ना, ये करो वो करो ये करो, तो जहाँ स्ट्रिक्ट होंगे।
अच्छा, आपने नाम लिया यूनुस खान का, तो the curious case of Yunus Khan, इस आदमी ने भी एक वर्ल्ड कप जिताया हमें और बहुत पाकिस्तान को इज्जत दिलाई, लेकिन कौम ने पलट के इज्जत नहीं की इस आदमी की उस तरह से जिस तरह से इमरान खान को सराहा, या शाहिद आफरीदी को बगैर वर्ल्ड कप जीते भी कितना बड़ा स्टार बनाया।
देखिए यूनुस खान अपने दिमाग में स्टार 2009 का तो जीता है, खैर उनने आफरीदी
खैर उस हाँ,
नहीं मतलब वर्ल्ड कप मतलब एज ए कैप्टन।
ने जीता, हाँ ड्यूटी वाह। हाँ देखिए यूनुस खान का जो सबसे बड़ा मसला है, यूनुस खान एक नॉर्मल इंसान है, आपके जैसे मेरे जैसे, ह्यूमन, नॉर्मल ह्यूमन बीइंग, जिसे गुस्सा भी आता है, जिसे जो हंसता भी है, जो अफसरदा भी होता होगा यकीनन, जो हमारे आपके साथ मसले हैं ना वो उसके साथ भी है।
हाँ
तो वो स्टार नहीं बना दिमाग में, वो T20 जीतने के बाद भी स्टार नहीं बना, उसने कभी स्टार जैसा बिहेव ही नहीं किया।
अच्छा
तो जब आप स्टार जैसा बिहेव नहीं करेंगे ना तो यही होगा। अहमद शहजाद ने कौन से तीर मार लिए, स्टार बने घूमते रहते हैं हर जगह। वो क्या तीर मारा मुझे बताइए। उस आदमी को जब चैंपियंस ट्रॉफी के पहले मैच के बाद हटाया गया ना, तब जीतना शुरू हुए हम लोग। स्टार क्यों बने घूमते रहते हैं वो? यूनुस खान तो स्टार नहीं बनते, और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है उनका।
Yunus Khan has 10,000 runs, more than 10,000 runs.
जी हाँ, 50 average plus 50 average, सबसे ज़्यादा सेंचुरियाँ। Jaideep Verma numbers don't lie, don't को काट दिया था, नंबर्स do lie के मुताबिक यूनुस खान से बड़ा इम्पैक्ट प्लेयर दुनिया में कोई नहीं आया है। इस तेंदुलकर, द्रविड़, लारा पारा सब पीछे।
अच्छा,
उसमें क्या उसने रीजनिंग की है?
ये क्या है?
बेसिकली वो स्टैट्स का वो है, चैंपियन है, एनालिसिस का चैंपियन है वो आदमी।
ठीक है,
वो डेटा से, वो ये वाला डेटा नहीं जो मैं और आप करते हैं ना कि 40 + 40 डिवाइड बाई 2 40 एवरेज और दो मैचेस 40 एवरेज, वाह यार, वो नहीं करता। वो देखता है दूसरी टीम का बॉलर कौन था, वो ये देखता है कंडीशंस क्या थी, किस नंबर पे बैटिंग करने आया, किस पोजीशन पे। वो आईसीसी की तरह नहीं है कि रिजवान ने अगर 50 मार दी तो रिजवान नंबर 3 पे आ गए, वो ये भी तो देखो मैच कौन जीता। तो ये सारी चीज़ें,
अच्छा, उनकी मैपिंग है मुख्तलिफ सिचुएशन पे।
वो किताब पढ़ के जो मैं बोल्ड ओवर हुआ था ना, मैंने उसको ढूंढा, Facebook पे उसको ऐड किया, रिक्वेस्ट भेजी मैंने, भाई मैं 1990 से यही बकवास कर रहा हूँ, लेकिन मेरे पास तरीक़ाकार नहीं है बताने का।
Numbers do lie is the book.
हाँ, Numbers do lie. और वो भी हंस रहा है मुझे, कहते सही कह रहे हो तुमने ये बिल्कुल। मैं कहा वो तेंदुलकर को उसने साइड में उठा के फेंक दिया। मैं क्या किया भाई, हटाओ निकल साइड में। Dravid था इंडिया का सबसे अच्छा प्लेयर।
अच्छा,
अच्छा चलें, अब थोड़ा सा मुझे डिफरेंट सवाल, इंटरटेनमेंट वाइज आपका भी बैकग्राउंड रहा है एक, जब आपने the test देखा है तो प्राइम पे, उसको हम सिचुएशनशिप पाकिस्तान में लेकर आते हैं और कोई पाकिस्तानी डायरेक्टर या लॉलीवुड का डायरेक्टर जो है उसको सीरीज़ बनाता है 10 की, तो आप बताएं वो उसका नक्शा ज़रा खींचें, वो किस तरीके की होगी,
एक फिल्म थी काली चरण, सही है, उसमें शत्रुघ्न सिन्हा होते हैं पुलिस वाले, वो मर जाते हैं, ठीक है, मगर बताते नहीं है कि मर गए, क्योंकि शत्रुघ्न सिन्हा की शक्ल का एक कैदी होता है, 75 की फिल्म है। तो उसको कैदी के पास जाते हैं, उसे कहते हैं तुम पुलिस वाले बन जाओ ताकि जो उसका मिशन था वो पूरा करें। तो एक सीन होता है जिसमें वो एक्टर जाता है उसके पास और कहता है उससे, प्रेमनाथ साहब जाते हैं, वो कहते हैं कि वो दूध पिलाते हैं उसको, तो कह रहे हैं अबे बुड्ढे ये दूध क्यों पिला रहे हैं, नाग पंचमी क्या आज? और कहते हैं कि कभी दूध पिलाता है तो कभी भाषण देता है, क्यों आता है मेरे पास हर वक्त मुझे बताने के लिए, इस जेल में और भी कैदी हैं उनको जाके पिलाओ। तो कहते हैं बेटा मैं किसी और के पास जाऊंगा तो वो भाग जाएगा, सही है। और यहाँ म्यूजिक आती है और सारी स्टोन नीचे जाती है टन टन करके, और वो उसका कैमरा उसके ऊपर है, वो सोच रहा है भाग जाएगा, मतलब मैं भी भाग जाऊंगा, ठीक है। आपने जब टेस्ट का सवाल पूछा ना मुझसे कि अगर ये पाकिस्तान में नहीं, वही वाली सिचुएशन थी, म्यूजिक आ गई और मैंने कहा ओह ये तो उल्टा हो गया, बनी नहीं सकती थी। पहले कोई डायरेक्टर नहीं मिलता, सही है, फिर डायरेक्टर मिलता तो वो उनकी खिलाड़ियों से नहीं बनती, खिलाड़ियों से नहीं बनती, पीआर वाले से नहीं बनती, फिर बन जाती, पीआर वाले से नहीं बनती, पीआर वाले से बन जाती, प्लेयर नहीं मानते, प्लेयर नहीं मानते, बेगमात नहीं मानती। इतने मसले होते ना कि टेस्ट के पहले सीजन में कि वो पागल हो जाता प्रोड्यूसर।
नाम क्या रखते चलें the test की जगह हमारा नाम क्या?
नाम तक तो पहुंचते ही नहीं ना भाई, अनटाइटल्ड प्रोजेक्ट पे इतने फड्डे होते ना, इतने फड्डे होते
अरे आप अनटाइटल्ड प्रोजेक्ट रख दे।
वो तो कंप्यूटर खुद भी रख देगा।
कि नहीं उसको ले लिया, मुझे नहीं लिया, मेरी बात नहीं सुनी, मैं तो पूरा मेरा काट दिया, उसका 2 मिनट का दिया। इनके आपस के देखिए, ये नहीं कह रहा कोई के फड्डे हैं, इनसिक्योरिटीज है ना।
इमाद वसीम को क्यों ले लिया, हाँ उसने क्या किया है, कौन सा वर्ल्ड कप जीत लिया, ये वाला प्रॉब्लम है।
क्यों है?
आपके यहाँ नहीं बन सकती, आपके कोई अच्छी चीज़ नहीं हो सकती। जिस तरह आपके यहाँ ट्रैफिक का उसका पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इंतजाम सही नहीं हो सकता ना, उसी तरह टेस्ट भी नहीं बन सकती।
अच्छा, आप बताएं, पीसीबी जो इस वक्त एक अजीब सा एक इदारा बन गया हमारे लिए, <laughs> तो ये फिर ऐसे ही चलता रहेगा आगे भी?
वो हमेशा से अजीब है, आज की बात थोड़ी है। 1997 1998 में एक मैगजीन आता था स्पोर्ट्स वीक, ठीक है, उमर कुरैशी साहब निकालते, उसका एक कार्टून था कि दुनिया में 9 टेस्ट प्लेइंग नेशन थे उस वक्त। उसमें दिखाया कि 8 टेस्ट प्लेइंग नेशंस थे। उसमें दिखाया कि 7 टेस्ट प्लेइंग नेशंस एक तरफ है और वो प्लानिंग कर रहे हैं हमें क्या खेलना है, और APCB को दिखाया था कि सो रहा है। तो ये उस वक्त की बात है, 25 साल पुरानी।
आज तक सो रहे हैं।
दुनिया की हर टीम जो है 50-50 मैचेस खेल रही है साल में, सही है, उसमें टेस्ट मैच भी शामिल है। आप टेस्ट मैच कम खेलते हैं, आप वनडे और T20 खेलते हैं, बल्कि वनडे भी नहीं खेलते।
अच्छा, पीसीबी के पास एक नया भी एक आलमी रिकॉर्ड आ गया है कि ये शायद ये वाहिद क्रिकेट बोर्ड है जहाँ पर FIA ने और मकामी एजेंसी ने छापा मारा और वो खातून को लेकर चले गए, मोबाइल जब्त कर लिया। तो दुनिया में किसी क्रिकेट बोर्ड में ऐसा 80 लाख रुपए का था।
60,000 रुपये का उनका गबन का है, 80,000, मतलब 80,000 रुपये तो यार खातून वैसे ही दे देती है उनको यार।
हाँ।
मतलब हम बेसिकली हमारा शौक है हमें कि हम मजाक बनते हैं, हमें मजाक बनाने का शौक है अपना।
दुनिया में क्या होता है?
अच्छा, मेरा वैसे
दुनिया में क्या ऐसा होता है कि क्रिकेट बोर्ड पे छापा मार दे, वहां जाके उनकी CBI छापा मार दे?
दुनिया में अगर हर जगह पाकिस्तान जैसा क्रिकेट बोर्ड है तो हर जगह होगा ये। हम चैंपियन हैं इन चीज़ों के। हमें देखिए अफसोस की बात है ना, ऐसा नहीं कहीं ऐसा हुआ कि गवर्नमेंट ने ग्रांट दी हॉकी फेडरेशन को और प्लेयर्स को पैसे नहीं मिले हो। हमारे यहाँ हो सकता है, हुआ है हमारे यहाँ। 3-3 महीने से ये बेचारे प्लेयर्स बगैर पैसों के खेल रहे हैं। कहीं दुनिया में हो सकता है, हमारे यहाँ हो सकता है। कहीं दुनिया में किसी मुल्क में ऐसा हो सकता है कि एक स्पोर्ट्स में 50 साल तक आप चैंपियन रहे हो और आप भूल जाएं सब। आप स्क्वॉश
हॉकी, स्क्वैश हो गया।
Squash and hockey, yes.
कहाँ है स्क्वॉश हमारे यहाँ खत्म। जिस दिन आपका वो जो है जेवलिन वाला लड़का, क्या नाम, Arshad Nadeem, जिस दिन वो जेवलिन थ्रो कर रहा होता है पूरा
Arshad Arshad.
हाँ।
मुल्क जेवलिन गेम का एक्सपर्ट होता है। पाँव गलत रखा था, पीछे रखना था, जूते सही नहीं थे, गलत पकड़ी थी ना, पीछे से पकड़ता तो दूर जाती। अब हेयर बैंड, वो बैंड नहीं लगाया हुआ था, हेड बैंड इंडियन लगाया हुआ था, हवा उल्टी चल रही थी, गलत भागा ना, आंख बंद हो गई थी। हम एक्सपर्ट हो जाते हैं उसमें।
अच्छा, ये बताएं, एक्सपर्ट से याद आया कि जब आपने खुद भी टीवी किया है एज अ स्पोर्ट्स कमेंटेटर, तो जब आप टीवी देखते हैं और तज्जिया कार जो आप जानते हैं कि उनको कितनी क्रिकेट आती है, कितनी क्रिकेट की समझ बूझ है, तो कैसे लगता है आपको?
ये मैंने बेसिकली कमेंट्री तो नहीं की, लेकिन मैं देखिए मेरे साथ प्रॉब्लम हमेशा से ये रहा है, जो अब शायद ना हो, क्योंकि अब मैं जो है वो VOA का पार्ट नहीं हूँ।
मतलब कि तज्जिया कार।
मैं जब मैच ख़त्म होता है ना, मेरे ऊपर टेंशन होती है स्पोर्ट्स स्टोरी, उसकी स्टोरी डालने की।
हम्म
मेरे पास Facebook स्टेटस डालने का टाइम नहीं होता है, मेरे पास सोचने का भी टाइम नहीं होता है, मैं स्टोरी डालनी होती है मुझे।
हम्म
ऑफिस में मैसेज आया था, स्टोरी कहाँ है, मैं कहा हाँ जा रही है। तो मैं फर्स्ट इनिंग के बाद से ही पगला हुआ हुआ होता हूँ।
हम्म।
2009 में जब आप वर्ल्ड कप जीते हैं ना, मैं 3 घंटे बाद मैं ऑफिस में जियो में था, जब मैच ख़त्म हो गया, स्टोरी चले गई, पैकेजेस चले गए, चल गए सब, मिठाई विठाई खा के चले गए ऑफिस वाले, तो मैं चीखा था ऑफिस में, यस जीत गए।
खुशी है।
अब क्या पता है, मैं कहा उस वक्त टाइम ही नहीं था। मेरा एक प्रॉब्लम रहता है, कमेंट्री देखें, दुनिया भर की कमेंट्री सुन के आपको कुछ सीखने को मिलता है, पाकिस्तानी कमेंट्री सुन के आपको जो सीखा हुआ होता है वो भी चला जाता है।
हाँ।
अरे आप <laughs> छोड़ देना पाकिस्तान को, मुझे सिर्फ ये बताएं।
नहीं वो यही सवाल ही यही था भाई,
नहीं नहीं, मैंने सवाल किया भाई, क्यों छोड़ दें।
अच्छा
हमारे यहाँ कुछ अच्छे लोग हैं मगर अब वो आगे नहीं आते।
हाँ,
जैसे एक सिकंदर बख्त दूसरा वाला जो कमेंट्री करता है ना, वो बहुत अच्छा है, आगे नहीं लाते।
यस,
दूसरा वाला कौन है?
हाँ, जो कमेंट्री करता है अंग्रेजी में, सिक्कू भाई हमारे चैंपियन है।
अच्छा अच्छा।
सिक्कू भाई, मैं मोस्टली बातों से उनकी एग्री करता हूँ, ठीक है। वो लोग मुझे बाद में सुनाते भी हैं, मैं कहा भाई सिक्कू भाई जो कह रहे हैं वो खेला हुआ है, 25 टेस्ट मैचेस खेलने में, आप मुझे मजाक में नहीं उड़ा सकते। वो उनको बात शायद गलत तरीके से कहते हैं लेकिन कहते सही है, ठीक है।
हम्म।
अच्छा, सिकंदर बख्त ये वाला कमेंटेटर, उरूज मुमताज़ बिग फैन, प्यारी अंग्रेजी बोलती है, सबसे बड़ी चीज़ ये, और सही अंग्रेजी बोलती है जो हमारे बाकी नहीं बोलते हैं।
अच्छा। और कंटेंट भी ठीक होता है उनका।
कंटेंट ठीक है, ये दोनों को आप आगे क्यों नहीं लेके आते हैं भाई?
हम्म।
आप
बट अब तो वो आईसीसी टूर्नामेंट्स वगैरह में चले गई हैं।
चली गई, अब चली गई है, अब इस्तेमाल करना शुरू कर रहे हैं उनको। सिकंदर बख्त को करना चाहिए इस्तेमाल, बहुत अच्छी बोलता है। तारिक सईद, नॉलेज ही नॉलेज भाई, इतनी नॉलेज तो मतलब लेके क्या करोगे, मगर वो लेके वो अप्रोप्रिएट वक्त में वो मारते हैं नॉलेज के।
अच्छा।
तो ये तीन लोग अच्छे हैं ना भाई।
और वो जो हमारे मजहर इकबाल साहब हैं, उनके पास भी बहुत नॉलेज है।
मजहर इकबाल नहीं, मिर्ज़ा इकबाल बेग भाई, वो हमारे बहुत सीनियर्स में से हैं, और सीधी सी बात है, देखो उनको भी बहुत पता है, उनको जो मजाक उनका उड़ाते हैं वो गलत उड़ाते हैं।
मिर्ज़ा इकबाल भी का। स्टैट्स वगैरह बहुत पता है उनको, और उनको पता लगता है खानदान का भी पता है क्रिकेटर्स के।
स्टैट देखो सब पता है, सब पता है, लेकिन उनसे पहले के हैं, सोहेल वड़ाइच से पहले के हैं, ठीक है।
वो सोहेल वड़ाइच की तरह बात करते हैं तो उसके साथ साथ। अच्छा अच्छा।
और वो पीसीबी के साथ भी रह चुके हैं कोऑर्डिनेटर। जब मैंने स्टार्ट किया था 98-99 में, तो वो पीसीबी के मीडिया कोऑर्डिनेटर थे, और सबसे उस वक्त मुझे कोई सीरियसली लेता भी नहीं था सिवाय इकबाल बेग के।
खैर, आपका वैसे फेवरेट कमेंटेटर कौन रहा है और क्यों?
बिल्लौरी, रिची बिनू, ये दो तो सबसे बड़े हैं ना।
लॉरी। अमेजिंग।
और अगर पाकिस्तान में आए, इफ्तिखार अहमद, मैंने एक दफ़ा उनका इंटरव्यू किया था इफ्तिखार अहमद का, मैंने और मंसूर अली बेग क्रिकेटर उर्दू के मैगजीन के एडिटर थे, हम दोनों खड़े थे और इफ्तिखार अहमद का इंटरव्यू कर रहे थे 99 में, और पूरे इंटरव्यू में सिर्फ यूँ खड़ा हुआ था ऐसे, और वो इंटरव्यू पूरा हो गया, कह रहे मंसूर इनका क्या मसला है, क्या सर ये आपकी आवाज़ एब्जॉर्ब कर रहे हैं, क्या कर लीजिए।
<laughs>
वैसे तुम सवाल अब तुमसे भी है, हमारा कोई फेवरेट कमेंटेटर एनी टाइम?
नहीं, मुझे तो नाम इतना ज़्यादा नहीं पता होते। मेरा हमारी तो क्रिकेट वो होती है कि शाहिद आफरीदी खेल रहे हैं तो हम क्रिकेट देख रहे हैं और टीवी बंद कर दिया।
अच्छा, मुझे डेविड, हाँ डेविड लॉयड,
मुझे रवि शास्त्री बहुत अच्छा लगता है एज कमेंटेटर। हार्षा भोगले और रवि शास्त्री दोनों
उनकी डेप्थ हार्षा की तो बहुत अच्छी है।
मतलब मुझे याद है नासिर हुसैन अच्छे कमेंटेटर हैं।
बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बिल्कुल आपने सही नाम लिया।
हाँ।
लेकिन रवि शास्त्री जो है ना, वो जब तक न्यूट्रल रहता है ना तब तक सही रहता है। वो जब थोड़े से पगले हो जाते हैं बाद में, लेकिन रवि शास्त्री और हार्षा क्या बोलता है आदमी यार, लिखता है।
कमाल कमाल कमाल,
उसने अजहरुद्दीन की ऑटोबायोग्राफी लिखी थी या बायोग्राफी थी 90s में। मैंने शायद ज़िंदगी में इतनी अच्छी ऑटोबायोग्राफी नहीं पढ़ी। उसने स्टार्ट किया है कि गवास्कर ने अपनी एक अंदर जो शर्ट पहनते हैं, स्वेट शर्ट, वो दी थी इसको कि तुम आज ये पहन के क्रिकेट खेलना। पहला टेस्ट मैच सेंचुरी मारी, दूसरे में फिर पहनी, फिर सेंचुरी मारी, तीसरे में शर्ट गायब हो गई। उसने उस वक्त एक बैटिंग नहीं की, शर्ट नहीं मिली, जिस तरह हर्षा ने लिखा है।
नाइस।
अच्छा ये बताएं, जो हमारे जो रिटायर्ड क्रिकेटर्स जब तज्जिया करते हैं टीवी पे तो कितना ऑनेस्ट होते हैं ये?
राशिद लतीफ़ की एक एक बात से मैं तो एग्री कर रहा होता हूँ भाई, क्योंकि वो आदमी खेल चुका है, कैप्टन रह चुका है, कोचिंग कर चुका है, उसे एक एक चीज़ पता है, वो जो चीज़ कह रहा होता है सही कहता है।
अच्छा।
मिसबा और बाबर और रिजवान के अगेंस्ट वो भी।
<laughs>
<laughs>
तो राशिद भाई जो बात कह दें वो सही है। ठीक है, बाकियों में मिसबा का एनालिसिस बहुत अच्छा होता है, मिसबा उल हक का।
खैर
और इस वक्त जो मैंने लास्ट देखा था वो ए स्पोर्ट्स पे जो प्रोग्राम आता था, अजहर अली,
अच्छा
हाँ, बहुत तमीज़ से और तरीके से,
क्या बात करते हैं यार, क्या एनालिसिस देता है।
और गुड जेंटलमैन टू।
अच्छा, उसमें तो वसीम अकरम भी आते हैं उस प्रोग्राम में।
देखो वसीम भाई को तो आप साइड में रखिए ना, वसीम भाई तो कब से खेल रहे हैं, कब से एनालिसिस दे रहे हैं, ये तो आजकल के वसीम भाई तो कम,
बस एनालिसिस वाइज मुझे लगता है वसीम भाई बस क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव नंबर्स वगैरह को तो बोलते हैं भाई थोड़ा सा,
वसीम भाई कमेंटेटर ज़्यादा अच्छे, लोग उनको कहते हैं ना कि वो अपनी बातें करते हैं, तो भाई किसकी बातें करेंगे? When Waqar and I used to bowl, तो वो यही कहेंगे ना, when Waqar and I used to bowl। देखो उनसे अच्छी स्विंग कोई नहीं बता सकता, उनसे अच्छी स्लॉग हिटिंग कोई नहीं बता सकता, उनसे अच्छी कैप्टनसी का फ्लॉ कोई नहीं बता सकता।
बिल्कुल नहीं बता सकता।
वो सुनो ना भाई,
अच्छा, इमरान खान के बारे में सुना, वो भी अच्छे कमेंटेटर थे। मेरा ज़बान लड़खड़ा गई नाम लेके।
इमरान खान से बेहतरीन कैप्टन आपकी तारीख में सिर्फ शायद एक आया हो, मुश्ताक है, मुश्ताक मोहम्मद।
अच्छा।
बस मुश्ताक मोहम्मद को इमरान खान खुद मुश्ताक मोहम्मद को आइडलाइज करते रहे, तो ये दोनों बेस्ट कैप्टन हैं। इमरान खान की कमेंट्री जो थी 96 से वर्ल्ड कप में जैसे था, इमरान खान का जो आमिर सोहेल का शॉट था ना, इसमें प्रसाद को मारा था, तो शास्त्री और इमरान खान कमेंट्री कर रहे थे। इमरान शास्त्री ने कहा कि जब शॉट मारा तो इमरान खान ने कहा कि ये गलत कर रहा है, इसको बुला के ये नहीं करना चाहिए था। इमरान खान कैप्टन है, सोचिए ना दिमाग से तो, और उस वक्त तो 4 साल हुए थे छोड़े हुए, तो इमरान खान ने उसकी बजाय गलत किया है एज अ बैट्समैन, और अगली बॉल पे बोल्ड हो गए वो, जिस पे शास्त्री ने कहा that is the best way to answer a bowler, answer batsman.
हम्म
तो सवाल ये, इमरान खान की क्रिकेट नॉलेज का तो कोई दो राय है नहीं, जब वो पोजीशन में आके उन्होंने वो डिपार्टमेंट क्रिकेट तबाह की, वो गलत किया।
हम्म
आप हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स देखते हैं, आप स्वॉट एनालिसिस करते हैं, सही है। SWOT, आप SWAT वाली मशीन ही चला देते हैं उसके ऊपर।
क्या क्या बात, चलो कोई कंक्लूडिंग रिमार्क्स?
है। नहीं, मेरा एक नहीं, कंक्लूडिंग नहीं है, एक सवाल रह गया है। BCCI as a giant या IPL as a giant, do you think that it will eat every other cricket?
देखिए, जब पहली बार बिग थ्री आई थी तो शहरियार खान उसके अगेंस्ट खड़े हुए थे, ठीक है, कोई नहीं खड़ा हुआ था, शहरियार खान खड़े हुए थे, उन्हें पता था, सही है। और अब जो है IPL, आपने देखी IPL? मैंने तो नहीं देखी IPL। वो इतनी मजाक बन चुका है ना IPL कि मतलब लोग उसको सिवाय इंडिया के और कहीं सीरियसली ले ही नहीं रहे। पहले ये था कि दुनिया भर में लेते थे, अब सब कोई सीरियसली नहीं। IPL एक डबल विकेट टूर्नामेंट है जो थोड़ा आपने बड़ा कर दिया है, बस, इसके अलावा कुछ भी नहीं है।
वो है, मगर star power, money making machine,
करते रहे वो, देखें जितने धब्बे उनके ऊपर लग चुके हैं ना, तो वो दाग तो अच्छे होते हैं, इनके दाग तो वाकई वाले बुरे हो गए ना। हर 2 साल के बाद एक स्कैंडल आ जाता है। एक किताब भी है ये cricket cop, I guess, cop in cricket वगैरह करके, उसमें तो इन्होंने चत्ता पट्टा खोल दिया ना इनका सारा, ये क्या है, WWE बना दिया है ना IPL को।
अच्छा, वो WWE बना रही ना उसको तो। बस आओ पड़ जाओ।
IPL शुरू के 6-7 साल IPL बहुत अच्छी थी, ठीक है, सब देखते थे, पसंद करते थे।
260 run chase हो रहे हैं।
मुझे भी आप आंख बंद करके प्लेयर पूछ लेते मुझसे कि ये किस टीम में, तो बताया था मैं कि किंग्स 11 पंजाब में है ये जो ये है। लेकिन उसके बाद जो WWE बनाया है ना कि डेल स्टेन बॉलिंग कर रहे हैं, सचिन तेंदुलकर को लेग पे, फाइन लेग पे कोई नहीं खड़ा हुआ है और 6 की 6 बॉलें फाइन लेग पे कर रहे हैं। ये तो मजाक है ना भाई। वो 6 चौके मार दिया, 5 चौके मार दिए, जो भी है। तो ये मजाक ना चलाएं। देखिए लोग इतने आपके इस वक्त सेंसिबल हो चुके हैं कि वो बेवकूफ़ी पकड़ लेते हैं। Abdul Rahman left arm spinner, 3 bouncers मारी थी उन्होंने, सही है, हटा दिया उनको, क्या हुआ, सबने मजाक उड़ाया उनका। इंटरनेशनल क्रिकेट खेल लो इतने सालों से, ये बच्चों ने हरकत कर रहे हो, कहाँ है अब वो? अपने जो भी उन्होंने जो भी किया हो, उस पर किसी ने डील की हो, कुछ भी हो, लेकिन बेवकूफ़ी की ना। खालिद लतीफ़ ने जो किया था, मुझे पता नहीं था वो बुकी है। अरे कैसे नहीं पता था तुमको बुकी है, खाने पे लेके जा रहे हैं तुमको, क्यों ले जा रहे हैं खाने पे? तो ये इस किस्म के बेवकूफ़ क्रिकेटर की जगह नहीं है।
अच्छा, ये बातें IPL के लिए की जा रही हैं कि वो आखिरी बॉल तक इसलिए मैचेस जाते हैं कि जो एयर टाइम और जो इश्तिहारात का सारा चक्कर है कि वो जल्दी ख़त्म नहीं कर सकते।
PSL का भी यही है, PSL का भी यही है, सबका यही है।
अच्छा।
बट जैसे फुटबॉल ने जो लीग्स ने डोमिनेट किया इंटरनेशनल पे, don't you think ये IPL and different leagues will dominate in cricket?
नहीं, ख़ास नहीं।
नहीं,
देखिए इंडिया के प्लेयर्स पूरे साल कहीं नहीं खेलते, वो सिर्फ IPL खेलते हैं, इसलिए वो इंडिया में बहुत मशहूर है। जहाँ दो प्लेयर्स चले गए आपका बिग बैश में, या कोई चला गया आपका कैरेबियन प्रीमियर लीग में, या 100 में आ गया, वहाँ IPL ख़त्म हो जाएगा। आपने एक्सक्लूसिव रखा हुआ है ना उनको, जब तक आप एक्सक्लूसिव रखेंगे वो चलता रहेगा। इंडिया में तो कम से कम चलता ही रहेगा। देखिए इंडिया की आबादी इतनी है जितनी बाकी मुल्कों की मिला के भी नहीं होगी शायद,
मार्केट बहुत बड़ी है वैसे, ठीक है।
उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें।
चलो PSL का भी बता दें, IPL की बात हो गई है तो।
यार PSL देखिए, PSL है अच्छा, ऐसा नहीं है। पिचेस इनको ढंग की बनानी चाहिए, बॉलर्स के लिए कुछ रखें। देखिए पहले बॉलर्स आते थे और बॉलर्स आते थे परफॉर्म करते थे ना पहले, अब बॉलर्स पिट रहे हैं।
आप psl को जो है आपको सही करने के लिए बहुत सारे एफर्ट्स करने पड़ेंगे, जो मैं नहीं बताऊंगा, जो उनको सीनियर क्रिकेटर्स बताएंगे।
और वो भी है, मगर एक और चीज़ है, psl में स्टार पावर कम हुई है,
हो जाहिर है। लेकिन सबसे बड़ा जो मुझे प्रॉब्लम है, टाइम आउट किस बात का भाई? 20 ओवर खेल लो, कोई 5 दिन का थोड़ी मैच हो रहा है, क्यों टाइम आउट होता है?
वो तो चलें स्ट्रैटेजिक और उसको एंटरटेनमेंट के लिए है।
ऐसी की तैसी उसके बाद। हाँ भाई
नहीं, मगर वो मुझे सिर्फ ये बताया ना, ipl क्योंकि उनका पास स्टार पावर इन टाइम्स पाकिस्तान में कम हुआ है।
देखिए, आपके पास भी अगर आप चाहें तो स्टार पावर आ सकती है, ऐसा तो नहीं है आप उसमें ही खुश हैं जो आपके पास आ रहे हैं। आप अप्रोच तो करके देखिए बोर्ड्स को ना। अब इनके मसले मसाइल पैसों के हैं, हमारा
और फिर वो इमरान खान साहब अगर रेलू कट्टे बोल रहे हैं तो फिर आप नाराज़ होते हैं।
सही तो कहा था, वो रेलू कट्टी तो थे, लेकिन भाई सुनिए, देखिए मसला मालूम है क्या है, उनके डॉलर के रेट्स अलग हैं, हमारे डॉलर के रेट्स अलग हैं। अगर वो सोचते हैं कि हम $500 में प्लेयर बुला लेंगे पर मैच के हिसाब से, तो हम नहीं सोच सकते ना। ये भी तो मसला है हमारा।
डॉलर बढ़ गया।
हमारा क्या, वही वाली बात, हमारा दिल नहीं है कि ग्लेन मैक्सवेल खेले, हमारा दिल नहीं है मिचेल स्टार्क बॉलिंग करे, हम नहीं चाहेंगे कि पैट कमिंस आए, हम अफोर्ड नहीं कर सकते इस वक्त ना। आपको कोई दूसरा तरीका निकालना पड़ेगा इसमें, आपको स्पॉन्सर्स बाहर से लेने पड़ेंगे जो इनको स्पॉन्सर करें, कुछ भी करे। देखिए मैंने psl के सारे मैचेस देखे, जितने होते हैं सभी देखता हूँ, मुझे स्टोरियाँ करनी होती हैं उस पर, और कुछ मैचेस अच्छे होते हैं, कुछ बहुत डल होते हैं। कराची में psl क्यों होती है मुझे कोई बता दे। वो जब आ ही नहीं रहा कोई, वो भाई कराची वीकडे में रखा हुआ है फाइनल आपने मंडे को, क्या बेवकूफ़ी है।
कोई नहीं आता। और वो ग्राउंड से बाहर ज़्यादा रश होता है ट्रैफिक का।
दुनिया भर में ग्राउंड्स बाहर होते हैं, अच्छी जगहों पे, बड़े शहरों में, मुल्तान में बाहर है, ठीक है, लाहौर में तो नहीं है, वो शहर के अंदर ही है, लेकिन इस्लामाबाद में तो बाहर है ना, ठीक है। वो नहीं है भाई, गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, शाहराह फैसल, ये आपका ये सब कुछ है वहाँ पे, लोग काम करते हैं, शटडाउन तो नहीं किया हुआ है आपने।
आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल।
कौन आएगा? और गर्मी में कौन आता है मैच देखने के लिए?
और पूरा शहर इतना ख्वार होता है psl की वजह से।
और अल्लाह माफ़ करे, वो स्टेडियम कहाँ है?
चलें ठीक है, अब इसको है ना लास्ट क्वेश्चन मेरा, उसके बाद कंक्लूड।
नहीं नहीं, सही कह रहे। लास्ट क्वेश्चन पे एक क्वेश्चन बना।
एक मुझे जो है बताएं, ड्रेसिंग रूम स्टोरीज होती हैं या आउटसाइड, आपकी कोई बहुत अच्छी कोई क्रिकेट रिलेटेड याद बताएं।
है? शोएब अख्तर का पहला पोस्टर छपा था क्रिकेटर मैगजीन में, ठीक है, मैं लेके पहुंच गया क्रिकेटर, कराची में उस पर प्रैक्टिस हो रही थी, तो शोएब अख्तर को पकड़ा हम लोगों ने कि भाई आपका वो मैगजीन का कवर आया, तो मैगजीन के आप सेंटर पे हैं, एक ही कॉपी ले गया था मैं, क्योंकि हमें मिलती एक ही कॉपी थी।
ठीक है।
तो वो लेके आए, उन्होंने कहा कि अब वो पूरे उसको दिखा रहे हैं बैठे हुए सबको, सईद अनवर को दिखा रहे हैं, सर यूसुफ को दिखा रहे हैं, यूनुस नहीं आए थे उस वक्त, इंजमाम को दिखा रहे हैं। सईद अनवर ने जब सबको देख लिया और बड़ी वाह वाह हो गई, और ये भी तेरा कवर, फारूक उस्मान का शॉट था, मैं फोटोग्राफर था, वो बिल्कुल आपका परफेक्ट जो बॉलिंग एक्शन वाला शॉट था वो था। तो जब हो गया तो सईद अनवर ने बुलाया, इधर आओ, हाँ पहला छपा है, हाँ कि मेरे 25 छप चुके।
सईद भाई यार आपके तो छप सकते हैं ना कि अब जाओ। तो वो बहुत मज़ेदार वाक़या था एक, कि शोएब अख्तर का बेचारे का पहला पोस्टर था सेंटर स्प्रेड उसका।
अच्छा, आखिर में ये एक बात ज़रूरी है क्योंकि अब हम एक स्कूल में पॉडकास्ट कर रहे हैं और आप जानते हैं कि off the school एक वेलफेयर इंस्टीट्यूशन है। यहाँ पे माशाअल्लाह से अब 3000 से ज़्यादा बच्चे पढ़ रहे हैं और सारा काम यहाँ पे वेलफेयर बुनियादों पे हो रहा है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि बच्चों में ना क्रिकेट का जज्बा बहुत है और वो खेलते भी हैं। हमारे पास जो लड़के लड़कियाँ पढ़ते हैं, जितनी भी स्पेस है उसमें टेबल टेनिस भी खेलते हैं, कुछ क्रिकेट भी खेल लेते हैं। कोई ग्राउंड तो प्रॉपर नहीं उस तरह से हमारे पास, लेकिन अगर इनके अंदर ये जज्बा पैदा हो जाए कि हमें क्रिकेटर बनना है तो फिर आपको पता है पढ़ाई भी कॉम्प्रोमाइज़ होती है और वालिदैन भी परेशान होते हैं। यहाँ पे ज़ाहिर है कि स्कूल के बाहर भी कोई सेफ़ प्लेस उस तरह से नहीं है क्रिकेट खेलने की। तो आप क्या मशवरा देंगे आप बच्चों को कि क्या इनके अंदर ये जज्बा, ये शौक़ होना चाहिए कि हम क्रिकेटर बने, या फिर they should just give up on this thought?
देखिए आप कुछ नहीं कह सकते कि जो बनना चाह रहा है वो बन भी सकता है। हमारी कोशिश सबकी ये होनी चाहिए कि उनको थोड़ा सा सपोर्ट करें, प्रमोट करें, उन्हें डिसहार्ट करके हटा ना दें कि कुछ नहीं हो सकता। मुझे भी जब मैं क्रिकेट मैचेस देखता था 93 से लेकर 97 के बीच में, आप 8, 9, 10, 11, 12 तक सब घर में गालियाँ पड़ती थी, हर वक्त क्रिकेट देखते रहते, हर वक्त क्रिकेट देखते रहते, ये मैच तो कल भी आएगा। तो यही पूछता था कैसे आएगा कल, कल तो दूसरा दिन होगा टेस्ट मैच का, तो पहला दिन है। तो ये सारी चीज़ें थी। लेकिन जब मेरे दादा मुझे कहते थे ये चीज़, जब मुझे नौकरी मिल गई तो उन्होंने मुझे गले लगाया, मुझसे माफ़ी मांगी। सोचिए कि वो ये कह रहे हैं कि बेटा हमसे गलती हो गई थी, तुम सही कर रहे थे।
अच्छा।
तो चीज़ में क्या सपोर्ट करें, आपको कोई सपोर्ट करने वाला हो, आप क्रिकेट ना खेलें नहीं, लिखें क्रिकेट पे, आप क्रिकेट पे बात करें, आप कुछ भी एनालिसिस दें। देखिए अब तो आपके पास यूट्यूब है, सबसे बड़ी चीज़ है। हमें हमारे पास एवेन्यूज़ नहीं थे ना, हमें तो प्रिंट में लिखना था नज़र आने के लिए।
बिल्कुल।
हम खड़े होके यूट्यूब पे एनालिसिस करते तो वो कोई पूछता भी नहीं, क्योंकि यूट्यूब तो था ही नहीं, टीवी पे कोई हमें पूछता ही नहीं था उस वक्त, कैसे पूछता, बच्चे छोटे को कौन पूछेगा। इन लोगों के पास ये स्कोप है। क्रिकेट पे कोई बात आपको नहीं पता चले, फ़र्ज़ कीजिए ये पता चले एडम बाकर ने कैच पकड़ा था सिंगल हैंडेडली 97 में अगेंस्ट इंडिया, वो कैच आप हैं, आप यूट्यूब पे शेयर करें उसको ना कि ये कैच देखो, आप लोगों को बताएं चीज़ें। खेलने की जहाँ तक बात है, देखिए ग्राउंड्स तो है नहीं आपके यहाँ, जो हैं वहाँ पे आप क्रिकेट प्रॉपर खेल नहीं सकते, तो आप सड़क पे ही खेलिए। वसीम अकरम भी तो सड़क पे खेल के आए थे ना क्रिकेट, वो कौन से ग्राउंड में आते थे? सड़क के बाद ग्रेजुएट किया उन्होंने, ग्राउंड में आए और फिर ग्राउंड से वो आपका इसमें आए। मिसबाह उल हक MBA करके क्रिकेट में आए, MBA करते रहे, क्रिकेट खेलते रहे, वो MBA complete करके नेशनल टीम में आए।
तो ऐसा नहीं है कि पढ़ाई अगर आप करेंगे तो आप क्रिकेट आपकी ख़त्म हो जाएगी, आप दोनों चीज़ें कर सकते हैं, ऐसा नहीं है।
अच्छा, इसमें एक और सवाल ये है कि वो अब बैट्समैन बनने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि बाउलर, क्योंकि हम देख रहे हैं कि बाउलर का तो कोई फ्यूचर रहा नहीं है, फास्ट बाउलर का वैसे ही करियर बहुत कम होता है, तो इतना कंपटीशन है और उसके अंदर इतना छोटा सा करियर, तो इसमें सर्वाइवल नज़र आता है आपको?
देखिए, वैसे तो देखा जाए तो बैटिंग का भी कोई इतना स्कोप अब रहा नहीं ना। अगर आप वन ऑफ the best हैं तो आप टीम के अंदर होंगे, आप वन ऑफ the best नहीं है तो आप टीम में नहीं होंगे, फिर आप क्या करेंगे बैठ के? तो आप दोनों ही में आप ऑलराउंडर बने। सबसे ज़्यादा स्कोप तो ऑलराउंडर का है भाई दुनिया भर में, आज पाकिस्तान में खाली नहीं, दुनिया भर में आप ऑलराउंडर हैं अच्छे तो मार्कस स्टोइनिस भी हों आप तो आप ऑस्ट्रेलिया की टीम में खेलेंगे।
अच्छा,
मगर मार्कस स्टोइनिस जो है वो दुनिया में और किसी टीम में शायद ना खेल पाएँ, क्योंकि वो ना एज ए बैट्समैन या एज ए बॉलर, लेकिन वो ऑलराउंडर अच्छे हैं तो वो खेल रहे हैं वहाँ पे।
तो शाहिद अफरीदी का भी केस था कि अपने ऑलराउंडर होने की वजह से सर्वाइव कर गए वो टीम में।
देखिए, शाहिद आफरीदी ऑलराउंडर से ज़्यादा ये थे कि जिस दिन बैटिंग की ज़रूरत पड़ती थी उस दिन वो बैट्समैन होते थे, और जिस दिन बॉलर की ज़रूरत उस दिन बॉलर होते थे। 2009 में या 10 में उनको एक हुआ था, उनको एक निकाल दिया था टीम से कि वो परफॉर्म नहीं कर रहे थे, तो वापस आके उन्होंने वेस्ट इंडीज़ से अगेंस्ट 7 for 51 एक वनडे मैच में 7 विकेटें ली और फिर 50 मारी।
लेकिन 2011 का वर्ल्ड कप तो सिंगल हैंडेडली वो आगे लेके चल रहे थे, कनाडा का मैच फंसा लिया, फंस गया था।
वो आगे लेके गए खुद से, इसलिए कि एंड के मैच में सबने जो कैचेस गिरा के उनको हरवाया था, फिर वो तेंदुलकर का जो वो था not out दे दिया था, वो सब गलतियाँ हुई थी, वो मैच हम जीते हुए थे।
हाँ हाँ, मुझे याद है कनाडा वाले मैच में 5 विकेटें ली थी और वो कोई हम
और फंसे हुए थे वो
पूरे वर्ल्ड कप में वो
फंसे हुए थे।
मैच।
ऐसे ही चले हुए थे, top wicket
हाँ,
भाई as a Bowler Shahid Afridi बहुत कंसिस्टेंट रहा है।
taker. देखिए, मैं आपको बता दूं, मेरे एक कज़न साहब हैं, वो मोहाली में या नहीं कानपुर में मैच था, सही है, तो वो इंडिया में थे, तो उनको वसीम बारी और उनकी बेगम मेरी अम्मा की दोस्त हैं, तो वो वसीम बारी उस वक्त आपका चीफ सेलेक्टर थे, तो वो गए तो उन्होंने कहा कि उसे पूछा मेरे कज़न से कि भाई तुम्हें देखना है मैच, कहाँ देखना है, कि चलो, तो उसे कानपुर ले गए लखनऊ से। अब वो उस मैच में शाहिद आफरीदी ने 44 44 बॉलों पर सेंचुरी मार दी। अब वो बेचारा इंडियन पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम में बैठा हुआ और वो सब चीखे जा रहे और वो ये शर्मिंदा हो रहा है, ये क्या हो रहा है, वो बहुत पीटा था ड्रेसिंग रूम में, नहीं सॉरी पाकिस्तानी जहाँ वो लोग बैठते हैं आपके गैलरी में।
गैलरी जो होती है।
मगर वो शाहिद आफरीदी उस दिन उनका मूड ही दूसरा था ना। वो आदमी है शाहिद आफरीदी जिसने अपने पहले टेस्ट मैच में 5 विकेटें ली और दूसरे में सेंचुरी मारी। कर सकता है कोई? हम शाहिद आफरीदी का बहुत मजाक उड़ाते हैं इसलिए कि वो जो बातें करते हैं उसकी वजह से ना। आप शाहिद आफरीदी की एज अ क्रिकेटर डिनाई नहीं कर सकते। जो दो छक्के उन्होंने अश्विन को मारे आज तक इंडिया नहीं भूला। जो उन्होंने जो है क्या कहते हैं सेंचुरियाँ 5 या 6 मारी हैं टेस्ट मैचेस में, वो उन्हें कोई नहीं भूल सकता है। उनका प्रॉब्लम ये था कि वो बड़े मैच में जाके फेल हो जाते थे। वो भी 2009 में उन्होंने पूरा कमी पूरी कर दी सेमीफाइनल और फाइनल में खेल के।
जिता दिया।
मगर वही कि उसके बाद फिर उनकी जो अकवाल ज़र्री होते हैं ना,
मसला वहाँ है।
मसला वहाँ से आता है।
चलें sir, thank you so much. और हमने आपके अकवाल ज़री को बड़ा एंजॉय किया। अब देखते हैं कि इन अकवाल ज़री पर जो हमारे ऑडियंस है वो क्या अकवाल पेश करती है कमेंट सेक्शन में। तो अगर कोई कंक्लूडिंग थॉट हो तो ज़रूर बताइए।
या देखिए, जो चीज़ करनी है ना वो आप वही उसमें जो है वो एक्सेल करने की कोशिश करें, चाहे वो क्रिकेट हो, चाहे वो स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट हो, चाहे वो आपका बुक रीडिंग हो। इसलिए कि देखिए आपको नहीं पता होता आपको किस कौन सी चीज़ पसंद आ जाए
जैसे आप अपनी मिसाल दी आपने कि पढ़ पढ़ के मसाला से आप इतना कुछ लिखते हैं।
भाई। हाँ, और पढ़ाई देखिए, पढ़ाई सबको करनी है, पढ़ाई सबको करनी है, चाहे कितनी बुरी लगे।
हाँ, ये बात ज़रूरी है।
मुझे बहुत बुरी लगती थी पढ़ाई, मगर मैं निकल लिया उसमें से ना, कि मैंने मैट्रिक में मेरे ए ग्रेड आ गया, हो गया, निकल गया, इंटर भी, बीकॉम भी निकल लिया। तो वो है कि आपको करना है तो आप कर लें चीज़, पढ़ना है।
फिर पढ़ने लिखने की आदत भी है ना कि आपकी कोई नहीं होनी चाहिए ना।
कोई आदत नहीं थी, कोई शौक भी नहीं था भाई।
और अभी आप लिखते पढ़ते ही तो रहते हैं आप।
मैं वही कह रहा हूँ, देखिए हर चीज़ पढ़ने लिखने की नहीं कह रहा ना। देखिए आपको हम अमेरिका में तो है नहीं कि हमें पता चल जाए क्लास 3 में कि ओहो हो जीनियस, इसको फिजिक्स में डाल दो, ये फिजिक्स का चैंपियन हो जाएगा। हमें नहीं पता है, सही, हमें खुद ही बताना है भाई मुझे फिजिक्स आती नहीं है, या मुझे इंग्लिश आती है, मुझे उर्दू नहीं करनी, मैं पाकिस्तान स्टडीज़ में मुझे इंटरेस्ट नहीं है। तो ये हमें खुद ही डिसाइड करना है। आप जितनी खुद ही आप अपने आप को जितना जल्दी आइडेंटिफाई कर लें, ये ना करें कि नहीं करना कुछ भी।
आइडेंटिफाई करना,
बेटा मैट्रिक तो करना है, या आपको ए लेवल्स तो करने ही करने हैं, कॉलेज तो जाना ही जाना है।
कुछ इंटर करना,
इसके बगैर दुनिया में कोई पूछेगा ही नहीं। जब आपके पास डिग्री नहीं होगी, जब आपके पास सर्टिफिकेट्स नहीं होंगे, आप चाहे कितने अच्छे आप राइटर हो जाएं, आप कितने अच्छे हो जाएं, आज भी आप नौकरी कहीं करने जाएंगे तो वो सबसे पहला मांगेगा मैट्रिक का सर्टिफिकेट है जो आपको बचा के रखना है।
मैट्रिक से बात शुरू होगी। हाँ, दिखाना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आपसे एक और पॉडकास्ट करें जिसमें हम बुक जो रिव्यू करते हैं आप उसके हवाले से जानें, और जो film critic as a film critic आपका जो काम है उस पर ज़ाहिर हम आज बात नहीं कर सके, थोड़ी सी कोशिश की लेकिन आपने उसको बिल्कुल क्लीन बोल्ड कर दिया। <laughs> तो बहुत बहुत शुक्रिया आप।
नहीं, अनस्क्रिप्टेड टाइटल रखा था ना उन्होंने,
<laughs> अनटाइटल्ड वीडियो।
अनस्क्रिप्टेड है भाई, अनस्क्रिप्टेड ही है।
तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का आने का, पॉडकास्ट करने का, और आप तमाम हज़रात का जिन्होंने पॉडकास्ट देखा।
अनटाइटल्ड।
और जो बातें बुरी लगी हों वो ज़ाहिर है भी कोई <laughs> लगे बात, ये क्रिकेट है, कोई ऐसा
लगे भाई बुरी।
मैं कुछ नहीं कहूँगा।
सेंसिटिव मौजू थोड़ी है भाई, खेल ही है, खैर कोई मसला नहीं है। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले पॉडकास्ट में।